तो आज से हम स्टार्ट करेंगे Class 12th का सेकंड चैप्टर प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन। और जैसा कि बच्चों आप सब लोग थंबनेल देखकर आए होंगे कि आज हम इस चैप्टर के पहले टॉपिक के बारे में बात करेंगे। यानी आज मैं आपको थोड़ा बहुत प्रतिलोम फलन के बारे में बताऊंगा, देन उसके बाद हम प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलनों के प्रांत, परिसर तथा आलेख डिस्कस करेंगे। ओके, ठीक है। चलिए अब सभी बच्चे रेडी हैं आज की क्लास के लिए? एक बार जल्दी से सही बच्चे थम्स अप करिए। एंड जिन बच्चों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, फटाक से बेटा सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस करिए। साथ में जिन बच्चों ने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है, जल्दी से लाइक करिए एंड शेयर करिए सारे बच्चे इस क्लास को अपने सभी दोस्तों के साथ। जल्दी से बेटा शेयर कर दीजिए। वहीं जिन बच्चों ने अभी तक मेरे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है, जल्दी से बेटा ज्वाइन कर लीजिए, बिकॉज वहीं पर ना केवल आपको इस क्लास की पीडीएफ मिलेगी, बल्कि उसके अलावा आपको बेटा हर लेटेस्ट क्लास की इंफॉर्मेशन भी वहीं पर दी जाएगी। ठीक है। हाँ बेटा, मुझे मालूम है कि आज आईपीएल है, बट बेटा आप लोगों को आईपीएल इस साल नहीं देखना है। जी हाँ बेटा, इस साल आप आईपीएल मत देखिएगा। इस साल आपको मेहनत करनी है, पढ़ाई करनी है, ताकि अगले सालों में आप आराम से आईपीएल देख सको। ठीक है, तो अगले सालों में आईपीएल देखना है ना, तो इसलिए इस बार के आईपीएल का आपको बहिष्कार करना पड़ेगा, छोड़ना पड़ेगा बेटा इस बार का आईपीएल। ओके, हाँ बेटा, नहीं देखना है इस बार का आईपीएल। ओके, चलिए अब सभी बच्चे रेडी हैं आज की क्लास के लिए? एवरीवन रेडी? एक बार जल्दी से सारे बच्चे थम्स अप करके बताइए, रेडी हैं सही बच्चे? हाँ बेटा मनोज कुमार, मैथ में सौ में से सौ नंबर लेकर के आने हैं। इसके लिए बेटा आपको आखिरी तक हमारे साथ मेहनत करनी होगी। रेडी हैं सभी बच्चे? रेडी करें आज की क्लास को स्टार्ट? तो चलिए बेटा स्टार्ट करते हैं अपनी आज की क्लास को। अब आज बेटा मैं आपको सबसे पहले प्रतिलोम फलन के बारे में बताऊंगा कि प्रतिलोम फलन क्या होते हैं। वैसे तो आप लोग पिछले चैप्टर में पढ़ के आ चुके हो। देन इसके बाद हम प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलनों के प्रांत, परिसर व आलेख के बारे में बात करेंगे। ठीक है, तो चलिए बेटा स्टार्ट करते हैं अपनी आज की क्लास को। सर Doubtnut पर क्लास शो नहीं हो रहा है। बेटा क्लास शो हो रही होगी शिवम, एक बार चेक करिए, क्लास चल रही होगी बेटा। Doubtnut पर भी बच्चों क्लास चल रही होगी। ठीक है, हाँ बेटा, आज बिहार बोर्ड का क्लास टेंथ का रिजल्ट आ गया है। तो आप में से जो भी बच्चे बिहार बोर्ड के हैं और यदि आपका कोई भी भाई या बहन दसवीं क्लास में पढ़ रहा हो या मोहल्ले में कोई भी पढ़ रहा हो तो उसको बोल दीजिए कि उसका रिजल्ट आ चुका है। ठीक है, ओके बेटा, बोल दीजिए बेटा। ठीक है, चलिए चलिए बच्चों अब शुरू करते हैं अपनी आज की क्लास को। तो प्रतिलोम फलन क्या होता है बेटा? आप लोगों ने पिछले चैप्टर में पढ़ा है कि यदि हमारे पास f कोई फलन है जो कि समुच्चय A से B में परिभाषित है, इस प्रकार की f ऑफ x बराबर है y के। हमारे पास बेटा कोई फलन f है जो समुच्चय A से B में परिभाषित है, इस प्रकार की f ऑफ x बराबर y है। अब यदि हमारे पास एक अन्य फलन g इस प्रकार का हो जो कि समुच्चय B से A में परिभाषित हो, इस तरीके से कि g ऑफ y बराबर है x के। मतलब क्या? मतलब इसका बेटा ये कि जो इसका इनपुट है वो तो इसका आउटपुट हो और जो इसका आउटपुट है वो इसका इनपुट हो। ठीक है, तो इस प्रकार के फलन g को हम f का प्रतिलोम फलन कहते हैं। ठीक है बेटा, g को हम f का प्रतिलोम फलन कहते हैं। यहां पर बच्चों मैंने आपको बताया कि यदि g f का प्रतिलोम है तो f ओ g बराबर होगा आई बी के एंड जी ओ एफ ये बेटा बराबर होगा आई ए के। ठीक है, तो ये होता है बेटा प्रतिलोम फलन। अच्छा, इसके अलावा हमने यहां पर यह भी देखा था कि किसी फलन के प्रतिलोम का अस्तित्व तभी होता है जब वह एक ही की वह आच्छादक हो। तो f, जब f एक ही की वह आच्छादक होगा तभी वह तभी वह व्युत्क्रमणीय होगा, तभी वह व्युत्क्रमणीय होगा। मतलब किसी फलन के प्रतिलोम का तभी अस्तित्व है जब वह एक ही की वह आच्छादक है। Okay, first rank, third rank, second rank and third rank देखेंगे बेटा।
आज आपका ग्यारहवीं का रिजल्ट भी मिल गया आयुष, तो कैसा रहा बेटा आपका रिजल्ट? गुड इवनिंग बेटा, गुड इवनिंग। शो नहीं कर रहा क्या ऐप पर? एक सेकंड बेटा चेक करता हूं, वेट कर रहा है बेटा शो तो एक बार चेक करिए आप लोग। कर रहा है बेटा, कर रहा है बच्चों, कर रहा है बेटा, ऐप पर शो कर रहा है, ठीक है। क्लास में टॉप किया है आयुष, क्या बात है, बधाई हो बेटा, बधाई हो। इसी प्रकार की मेहनत बच्चों आपको इस साल भी करनी है। अब की साल भी आयुष बेटा आपको क्लास में टॉप करना है, ठीक है। चलिए अब इसके बाद बेटा हम बात करते हैं प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन के बारे में। तो बेटा देखो, आप लोगों ने ग्यारहवीं क्लास में छह त्रिकोणमितीय फलन पढ़े हैं, ठीक है। कौन कौन से थे भाई? एक था साइन एक्स, एक कॉस एक्स, एक टेन एक्स, चौथा कॉट एक्स, पांचवा सेक एक्स एंड छठा था कॉसेक एक्स। ये बेटा छह हमारे त्रिकोणमितीय फलन थे जो कि आपने ग्यारहवीं क्लास में पढ़े। अब इन्हीं के प्रतिलोम बेटा हमें इस चैप्टर के अंतर्गत पढ़ने हैं, ठीक है। अब साइन एक्स का प्रतिलोम होता है साइन इनवर्स एक्स, ठीक है। साइन एक्स का बेटा प्रतिलोम होता है sine inverse x. Cos x का प्रतिलोम होता है cos inverse x. Tan x का प्रतिलोम होता है tan inverse x. Cot x का प्रतिलोम होता है cot inverse x. Sec x का प्रतिलोम होता है sec inverse x and cosec x का प्रतिलोम होता है बेटा कॉसेक इनवर्स एक्स, ठीक है। तो ये बेटा प्रत्येक त्रिकोणमितीय फलन के प्रतिलोम होते हैं, इन्हीं को हम लोग बोलते हैं प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन। प्रतिलोम त्रिकोणमितीय त्रिकोणमितीय फलन। अंग्रेजी में बेटा इसको बोलते हैं हम Inverse Trigonometric Function. संक्षेप में हम इसको लिखते हैं I T F, Inverse Trigonometric Function, प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन। ठीक है, तो इन छह प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलनों के बारे में बेटा आपको इस अध्याय के अंतर्गत पढ़ना है। ओके, अच्छा, अब सबसे पहले हम बात करते हैं साइन इनवर्स एक्स के बारे में। सबसे पहले बेटा हम इसके बारे में बात करते हैं। पहला लिखिए साइन इनवर्स एक्स। ठीक है, तो यहां पर बेटा हम प्रत्येक प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन के प्रांत, परिसर व आलेख ज्ञात करना सीखेंगे। ठीक है सर, इतने टाइम बाद मिल गई, मिल गई ना बेटा, चलो चलो ठीक है। तो यहां पर हम बात करेंगे साइन इनवर्स एक्स के बारे में। ठीक है, अच्छा अब देखो एक चीज देखो बेटा, एक चीज आपने यहां पर गौर की, मैंने आपसे क्या बोला कि भाई कोई फलन व्युत्क्रमीय तब होगा जब वह एकैकी व आच्छादक होगा, राइट। क्या बोला बेटा मैंने कि f व्युत्क्रमीय होगा यदि और केवल यदि f एकैकी व आच्छादक है, है ना। तो आप सबके दिमाग में यहां पर एक क्वेश्चन आना चाहिए कि सर ये सारे त्रिकोणमितीय फलन तो एकैकी आच्छादक होते ही नहीं है, है ना। आना चाहिए था बेटा आपके दिमाग में क्वेश्चन, क्योंकि ये सबके सब आवर्ती फलन होते हैं, ये एक निश्चित अंतराल के बाद अपने मान को दोहराते हैं और जो फलन अपने मान को दोहराता है वो एकैकी तो हो ही नहीं सकता। ठीक है, तो आप सबके दिमाग में बेटा ये क्वेश्चन आना चाहिए था। अच्छा, ईमानदारी से मुझे बताइए कि कितने बच्चों के दिमाग में ये क्वेश्चन आया? ठीक है, ईमानदारी से बताइए बेटा कितने बच्चों के दिमाग में क्वेश्चन आया कि सर ये सारे त्रिकोणमितीय फलन तो हमारे आवर्ती फलन होते हैं, ये तो एक निश्चित अंतराल के बाद अपने मान को दोहराते हैं, ये तो एक ही होते ही नहीं है, तो इनका प्रतिलोम कैसे अस्तित्व में हो सकता है? किस किस के दिमाग में क्वेश्चन आया? शिवम के दिमाग में आया तो पूछा क्यों नहीं फिर बेटा, पूछना चाहिए था ना। सुमित के दिमाग में भी ये क्वेश्चन आया। अच्छा, तो क्वेश्चन बहुत ही अच्छा था बेटा, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि भाई सारे त्रिकोणमितीय फलन नहीं तो आवर्ती फलन होते हैं, ये सारे तो बेटा आवर्ती फलन होते हैं, तो ये कैसे एक एक की आच्छादक हो गए? और एक एक की आच्छादक नहीं होंगे तो इनके प्रतिलोम का अस्तित्व नहीं हो सकता। फिर सर आप कैसे कह रहे हो कि साइन का प्रतिलोम साइन इनवर्स है, कॉस का प्रतिलोम ये है, टेन का ये, कॉट का ये, सेक का ये, कोसेक का ये, इसका मतलब इनका तो सर अस्तित्व ही नहीं होगा। तो क्या करेंगे बेटा, इस केस में हम प्रत्येक त्रिकोणमितीय फलन का प्रतिलोम ज्ञात करने के लिए इनके प्रांत और परिसर को प्रतिबंधित करेंगे। क्या करेंगे? हम इनके प्रांत और परिसर को प्रतिबंधित करेंगे, रेस्ट्रिक्टेड करेंगे, ताकि बेटा ये एक एक ही आच्छादक बन सके। ठीक है, तो इस लाइन को आप लोग यहां पे लिख भी लीजिए, ठीक है, कि चूंकि प्रत्येक त्रिकोणमितीय फलन, प्रत्येक त्रिकोणमितीय फलन अपने प्रांत में आवर्ती फलन होते हैं। प्रत्येक त्रिकोणमितीय फलन अपने प्रांत में आवर्ती फलन होते हैं, अतः अतः इनका अतः इनका आवर्ती फलन होते हैं। फिर हम ऐसे लिखेंगे, अतः ये एकैकी नहीं होते। ठीक है, अब भाई जब एकैकी नहीं है तो इनका प्रतिलोम कैसे ज्ञात करेंगे? ठीक है, तो इसके लिए बेटा इनको हम एकैकी बनाएंगे। गुड इवनिंग सिफा खान बेटा, good evening. Sir sine inverse क्यों लगाया? बेटा साइन का प्रतिलोम होता है साइन इनवर्स, ऐसे ही लिखते हैं यहां पर। अच्छा, यहां पर एक चीज ध्यान देना कि साइन इनवर्स एक्स का मतलब ये नहीं है कि आप वन अपॉन में साइन एक्स लिख रहे हो ना, इसका मतलब बेटा ये नहीं होता। ठीक है, इसके अलावा साइन इनवर्स एक्स का मतलब ये भी नहीं है कि आप इसको वन अपॉन साइन और ऐसे एक्स लिख रहे हो ना, ये भी बेटा इसका मतलब नहीं होता। साइन इनवर्स एक्स क्या है? ये साइन एक्स का प्रतिलोम है। ओके बेटा, ठीक है, तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। अब यहां पर देखो ये एक एक ही नहीं होते। अब इसके बाद लिखिए इन्हें एकैकी व आच्छादक बनाने के लिए, बनाने के लिए इनके प्रांत व परिसर को, प्रांत व परिसर को प्रतिबंधित प्रतिबंधित किया जाता है। इनके प्रांत व परिसर को प्रतिबंधित किया जाता है। ओके बेटा? नहीं बेटा, sine of one by x को भी हम साइन इनवर्स एक्स नहीं लिखते बेटा। Sine inverse x not equal होता है साइन वन बाई एक्स के। देखो ये हमें क्या देता है बेटा, साइन तीस डिग्री ये हमें एक वैल्यू देता है, एक मान देता है, ठीक है। जबकि साइन इनवर्स एक्स ये क्या है बेटा, एक कोण है। ये बच्चों एक कोण है, जबकि ये एक वैल्यू है, ये बेटा एक मान है। ये दोनों बेटा अलग अलग है। साइन इनवर्स एक्स क्या है बेसिकली, ये कोण है बेटा, ये कोण है बच्चों। ओके ठीक है बेटा, ये सब क्या है, ये सब कोण है, जबकि ये मान है, ठीक है। अभी मैं आपको और अच्छे से समझाऊँगा इसे, क्लियर बेटा। अच्छा अब आ जाओ साइन इनवर्स एक्स पर। देखिए आया कहां से, तो जैसे मान लो हमें साइन एक्स का प्रतिलोम निकालना है, तो y बराबर साइन एक्स माना, यहां से बेटा x बराबर हो जाएगा साइन इनवर्स y के, तो ये आ गया g ऑफ y। तो यहां से g ऑफ x बराबर हो जाएगा साइन इनवर्स x, वही बेटा इसका प्रतिलोम होगा f इनवर्स x, ठीक है, वही इसका प्रतिलोम हो जाएगा, ठीक है। जैसे फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए हम बात करें साइन तीस डिग्री की, तो साइन पाई बाई सिक्स बराबर होता है वन बाई टू के, तो यहां से sine inverse one by two बराबर हो जाएगा पाई बाई सिक्स के। बेटा साइन पाई बाई फोर बराबर होता है वन बाई रूट टू के, तो यहां से sine inverse one by root two बराबर हो जाएगा पाई बाई फोर के। बेटा साइन पाई बाई थ्री बराबर होता है वर्गमूल तीन बटे दो के, तो यहां से साइन इनवर्स वर्गमूल तीन बटे दो बराबर हो जाएगा पाई बाई थ्री के।
ठीक है, तो ये होता है प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन। यहां पर आप देख रहे हो अंतर क्या है, यहां पर हमें एक मान प्राप्त हो रहा है जबकि यहां पर हमें एक कोण प्राप्त हो रहा है। यह है बेटा इन दोनों के बीच अंतर। ठीक है, क्लियर एवरीवन? 143 का मतलब क्या लिखा बेटा? 143। टिकेंद्र साहू बेटा 143 क्या लिखा है? क्लियर बेटा, क्लियर समझ में आया साइन एक्स और साइन इनवर्स एक्स में अंतर समझ में आया बेटा आपको? देखो ये तो है एक मान, जबकि ये है बेटा एक कोण, ये है इन दोनों के बीच में अंतर। बताइए बच्चों, सबको समझ में आ गया इन दोनों में अंतर? देखो ये अंतर आपको समझ में आना जरूरी है, तभी आप आगे कुछ कर पाओगे इस चैप्टर में। साइन 143 का मान, देखो बेटा इसको तो कैलकुलेटर में निकाला जा सकता है, साइन 143 के मान को। ठीक है, समझ में आ गया ना सभी को, क्लियर है? चलिए अब इसके बाद देखते हैं बेटा हम साइन एक्स का ग्राफ। तो देखो बेटा साइन एक्स का ग्राफ किस प्रकार का होता है, तो ऐसा होता है बेटा साइन एक्स का ग्राफ। आप सबने बेटा 11वीं क्लास में देखा है, तो साइन एक्स का ग्राफ बच्चों इस प्रकार का होता है। ये होता है बेटा साइन एक्स का ग्राफ। ठीक है बेटा, ये साइन एक्स का ग्राफ होता है। आप ही खाओ बेटा, आप ही खाओ, ठीक है, आप लोग ही खाइए से भैया। हाँ बेटा इन सब का प्रूफ भी मैं आपको करवाऊंगा, बिल्कुल एक एक चीज को प्रूफ करवाऊंगा बेटा। क्लियर?
चलिए तो ये बेटा साइन एक्स का ग्राफ होता है। देखो इस ग्राफ के द्वारा भी आप समझ सकते हो कि साइन एक्स एक आवर्ती फलन है, क्योंकि देखिए बेटा जो मान यहां पर है वही सेम मान बेटा यहां पर है, वही सेम मान यहां पर है, वही सेम मान यहां पर है। तो ये कैसे एक एक ही हो गया? मैंने आपको पहचान करने का तरीका बताया था ना कि यदि आप एक्स अक्ष के समांतर रेखा खींचो, यदि ये ग्राफ को एक से अधिक बिंदु पर काटे तो ये एक एक ही फलन नहीं होता है। तो देखो कितनी जगह पर काट रही है, तो ये बेटा एक एक ही नहीं है, ठीक है। अब इसको एक ही बनाने के लिए हम बेटा इसको छोटे छोटे भागों में विभाजित करेंगे, इसके बेटा हम टुकड़े करेंगे, ठीक है। क्या करेंगे? टुकड़े करेंगे, ओके। इसको एक ही व आच्छादक बनाने के लिए तो बेटा साइन एक्स का प्रांत क्या होता है बच्चों? साइन एक्स का प्रांत क्या होता है? कंप्लीट आर, और परिसर होता है माइनस एक से एक, ठीक है। अब देखो साइन इनवर्स एक्स का प्रांत तो माइनस एक से एक लेंगे, बट परिसर बेटा चेंज हो जाएगा। परिसर बोलेंगे जिसमें साइन एक्स एक एक व आच्छादक हो, ठीक है। तो यहां पर देखिए मैं इसे छोटे छोटे हिस्सों में तोड़ रहा हूं, इस प्रकार के देखो मैं हिस्से बना रहा हूं इसके, इस ग्राफ के बेटा मैं हिस्से बना रहा हूं जिसमें एक एक ही वह आच्छादक हो। तो यहां पर देखो, यहां पर हमारे पास होगा माइनस पाई बाई टू, यहां पर है पाई बाई टू। तो एक हिस्सा बनाया मैंने यहां से माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू वाला, एक हिस्सा मैंने बनाया पाई बाई टू से, यहां पर बेटा होगा थ्री पाई बाई टू ये वाला। एक मैंने हिस्सा बनाया थ्री पाई बाई टू से ये फाइव पाई बाई टू वाला, एक मैंने हिस्सा बनाया फाइव पाई बाई टू से ये सेवन पाई बाई टू वाला। सेम ऐसे इधर भी हिस्से बनाए, minus three pi by two से माइनस पाई बाई टू, यहां पर भी हिस्सा बनाया minus five pi by two से minus three pi by two, यहां पर भी हिस्सा बनाया minus seven pi by two से minus five pi by two. इन सब हिस्सों में बेटा साइन एक्स एक एक ही आच्छादक है। आप खुद से देख लो बेटा, यदि हम बात करें केवल इस ग्राफ की, जो बेटा मैं रेड कलर से दर्शा रहा हूं, यदि हम केवल इस ग्राफ की बात करें तो क्या ये एक एक ही है? मतलब यहां पर क्या x के दो अलग अलग मान ऐसे हैं जिन पर सेम मान आपको मिल रहा हो?
बताइए बेटा, ये एक ही है रेड वाला? जी हाँ सर, एक एक ही है। ये आच्छादक है? जी हाँ सर, इसका परिसर माइनस एक से एक है। ठीक है, तो ये बेटा इस टुकड़े में हमारा फलन एक एक ही आच्छादक होगा। ठीक है, सेम ऐसे ही ये वाला टुकड़ा देखो, इसमें भी एक एक आच्छादक है, ये वाला टुकड़ा भी एक एक आच्छादक। तो इस तरीके से हमारे पास काफी सारी शाखाएं बन जाएंगी। क्या है ये शाखा, ये मैं आपको बताता हूं। तो एक शाखा बनी जिसमें साइन एक्स, जिसमें sine x minus pi by two से पाई बाई टू में परिभाषित है, और यहां पर इसका परिसर माइनस एक से एक है। इसमें ये एक एक ही आच्छादक है। एक दूसरी शाखा बनी जिसमें sine x pi by two से थ्री पाई बाई टू के बीच है, इसमें भी परिसर माइनस एक से एक है। ठीक है, एक तीसरी शाखा बनी जिसमें sine x three pi by two से फाइव पाई बाई टू में है। ठीक है, सप्रांत माइनस एक से एक है। एक शाखा बनी जिसमें sine x five pi by two से सेवन पाई बाई टू में है, यहां पर भी माइनस एक से एक है। ओके बेटा, अच्छा इसी प्रकार से एक शाखा बनी है बच्चों साइन एक्स की। देखो ये तो हमने इधर वाली शाखाएं ले ली, इधर वाली शाखाएं भी ले लेते हैं। तो minus three pi by two से minus pi by two, to minus एक से एक। ठीक है, ऐसे ही sine x minus five pi by two से minus three pi by two minus एक से एक से प्रांत हो जाएगा। ठीक है, उसके अलावा minus seven pi by two से minus five pi by two भी ले सकते हो। Sine x minus seven pi by two से minus five pi by two सप्रांत हो जाएगा माइनस एक से एक। अब इन सभी शाखाओं में बेटा साइन एक्स एक का एक ही व आच्छादक है। ठीक है, कहां से लिखा रहा हूं बेटा, यहीं से लिखा रहा हूं। देखो यहां पर मैंने छोटे छोटे टुकड़े कर दिए इस ग्राफ के। जैसे आप लोगों ने देखा होगा ना कि एक लंबी सी रस्सी होती है, इस लंबी सी रस्सी के काफी सारे टुकड़े कर दिए जाते हैं किसी चीज को बांधने के लिए। सेम ऐसे ही बेटा इस ग्राफ को, साइन एक्स के ग्राफ को एक ही आच्छादक बनाने के लिए हम इसे छोटे छोटे भागों में तोड़ देंगे।
छोटी छोटी शाखाओं में बेटा इसको हम तोड़ देंगे। तो यहाँ पर देखो हमने इसको तोड़ दिया, एक शाखा बनाई माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, एक बनाई पाई बाई टू से थ्री पाई बाई टू, एक थ्री पाई बाई टू से फाइव पाई बाई टू, एक फाइव पाई बाई टू से सेवन पाई बाई टू, एक minus three pi by two से माइनस पाई बाई टू, एक minus five pi by two से minus three pi by two, एक minus seven pi by two से minus five pi by two. वही बेटा मैंने यहाँ पे लिखी है, ठीक है। और इनमें साइन एक्स का मान माइनस एक से एक के बीच में है। क्लियर? ये बात समझ में आ गई बेटा? सर कितने नंबर पर एनआईटी कॉलेज मिलेगा? बेटा इसके लिए आपको मिनिमम 150 नंबर तो लेकर के आने ही होंगे जेई के पेपर में, तो इसके लिए कठिन मेहनत करनी होगी आपको पूरे साल, ठीक है। उस पर भी आएँगे शिवम बेटा, उस पर भी आएँगे, ठीक है। ठीक है, ये चीज क्लियर? सूरज शर्मा क्लियर है? बताइए बेटा अब। हाँ बेटा ट्रिग्नोमेट्री आपने ग्यारहवीं क्लास में पढ़ ली होगी, उसको रिवाइज नहीं करवा रहा मैं। यदि किसी बच्चे को फॉर्मूले याद नहीं है, ग्राफ याद नहीं है ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के, तो बेटा वो ग्यारहवीं क्लास की किताब को खोल के देखे एक बार और, तीसरे चैप्टर को एक बार और पढ़े, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट है बेटा ये, आगे भी काफी जगह काम आएगा, ठीक है। क्या भाई क्या है, समझ में नहीं आया मुझे यार, क्या पूछना चाह रहे हो यार? सिंपल सी तो चीज है यार भाई, एक ही के आच्छादक बनाने के लिए इसको छोटे छोटे हिस्सों में तोड़ दिया, ठीक है भाई। चलिए अब देखो इस अंतराल में साइन इनवर्स एक्स क्या होगा, तो साइन इनवर्स एक्स हो जाएगा, देखो यदि एफ ए से बी में है तो जी बी से ए में होता है, तो यहां पर ये हो गया माइनस एक से एक two minus pi by two से पाई बाई टू, ठीक है। इसमें बेटा साइन इनवर्स एक्स माइनस एक से एक से पाई बाई टू से थ्री पाई बाई टू हो जाएगा। अब इसके बाद यहां पर साइन इनवर्स एक्स माइनस एक से एक से लेकर के थ्री पाई बाई टू से फाइव पाई बाई टू हो जाएगा। यहां पर साइन इनवर्स एक्स माइनस एक से एक से लेकर के फाइव पाई बाई टू से सेवन पाई बाई टू हो जाएगा। ऐसे यहां पर भी बेटा साइन इनवर्स एक्स माइनस एक से एक से minus three pi by two से माइनस पाई बाई टू हो जाएगा। यहाँ पर साइन इनवर्स एक्स माइनस एक से एक से लेकर के minus five pi by two से minus three pi by two हो जाएगा। एंड यहाँ पर साइन इनवर्स एक्स माइनस एक से एक से लेकर के minus seven pi by two से minus five pi by two हो जाएगा। ये बेटा यहाँ पर हो जाएगा। हाँ बेटा, जेईई मेन से एनआईटी कॉलेज मिलते हैं, जेईई एडवांस से आईआईटी कॉलेज मिलते हैं। बेटा एनडीए के लिए वैसे तो ट्वेल्थ की परसेंटेज इतने मायने नहीं रखते हैं, बट फिर भी आपको मिनिमम 75 परसेंट तो रखने ही है, क्योंकि आगे फ्यूचर में भी इनके ज़रूरत पड़ती ही रहती है। तो 75 परसेंट तो सभी बच्चों को रखने ही रखने हैं, चाहे वो किसी भी बोर्ड से हों, चाहे यूपी से हो, चाहे बिहार से हो, चाहे राजस्थान से हो, चाहे एमपी से हो, किसी भी स्टेट बोर्ड से हो, बेटा आपको 75 परसेंट तो बोर्ड में बनाने ही बनाने पड़ेंगे। क्योंकि मान लो बाई चांस अभी तो आप किसी एग्जाम को दे पाओगे, बट आगे चलकर फिर बेटा आपको दिक्कतें होंगी, ठीक है। आपको आईआईटी कॉलेज चाहिए तो बेटा इसके लिए कठिन मेहनत करनी होगी। ओके रचना सिंह, इसके लिए आपको कठिन मेहनत करनी होगी बेटा आईआईटी के लिए तो। ओके चलिए, तो ये चीज समझ में आ गई। तो ये हमारे पास शाखाएँ आ गई जिनमें साइन एक्स एक की आच्छादक है और उसका प्रतिलोम भी हमने सामने लिख दिया। अब ऐसे तो हमारे पास यहां पर काफी सारी शाखाएं हैं, किस शाखा को ले किसको ना ले। तो बेटा ऐसे केस में हम लेते हैं मुख्य मान शाखा को। अब इन सभी शाखाओं में जो पहले नंबर की शाखा है ना, ये वाली, ये वाली शाखा, ये होती है बेटा मुख्य मान शाखा। इसको हम लोग बोलते हैं बेटा मुख्य मान शाखा। तो अभी कुछ देर पहले बच्चे क्वेश्चन पूछ रहे थे ना कि सर हम तो केवल माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू लेते हैं, तो बेसिकली बेटा वो मुख्य मान शाखा होती है। आप लोग मुख्य मान शाखा को लेते हो, दैट्स वाई आप लोग वहां पर लिखते हुए हो कि साइन इनवर्स समथिंग का मुख्य मान ज्ञात कीजिए, ठीक है, क्योंकि बेटा ये मुख्य मान शाखा है। रिंकू बेटा मेरा नाम क्या है, आप किस चैनल पे क्लास देख रहे हो? Deepak Sir Maths पे, तो मेरा नाम बेटा दीपक है, ठीक है, दीपक है बेटा मेरा नाम। ओके क्लियर बेटा ये चीज। तो ये हमारी मुख्य मान शाखा है। तो इसका मतलब यहां से हम लोग लिख सकते हैं बेटा कि साइन इनवर्स एक्स का प्रांत, साइन इनवर्स एक्स का प्रांत होता है माइनस एक से एक, और बेटा इसका परिसर होता है, परिसर होता है बेटा इसका माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू। तो ये साइन इनवर्स एक्स के प्रांत और परिसर हो गए। इलेवेंथ भी रिव्यूज करना है तो बेटा आप इलेवेंथ को दोबारा से पढ़ सकते हो, अदरवाइज आप हमारे वीआईपी कोर्स को ले सकते हो ट्वेल्थ के, उसमें मैंने इलेवेंथ का रिवीजन भी करवाया, ठीक है। हाँ बेटा only minus pi by two से पाई बाई टू लेते हैं, यही कारण है क्योंकि मुख्य मान शाखा लेते हैं, ठीक है। सी यू टी में बेटा मैथ मेनली एनसीईआरटी से ही आती है, मोस्टली बेटा एनसीईआरटी से ही आती है, ठीक है। तेजांकर भारती बेटा आप ट्रेन में क्या कर रहे हो इस टाइम पर? हम्म, ट्रेन में क्या कर रहे हो बेटा आप इस टाइम पर? चलिए क्लियर यहां तक, ओके। नाउ अब देखो हमने प्रांत और परिसर तो निकाल लिया, अब रह गया इसका आलेख। अब बनाते हैं बेटा इसका आलेख। अब देखो आलेख कैसा बनेगा इसका, आलेख देखिए बेटा कैसा बनेगा। तो ये हो गई एक्स अक्ष, ये हो गई बेटा वाई अक्ष, ठीक है। देखिए प्रांत क्या है, माइनस एक से एक, तो यहां कहीं माइनस एक होगा, यहां कहीं बेटा एक हो जाएगा, ठीक है। अब ग्राफ कैसा बनेगा ये देखिए आप लोग, ओके। बेटा साइन इनवर्स जीरो का मान कितना होता है? साइन इनवर्स जीरो का मान क्या होता है सर? हमें क्या पता कितना होता है, कैसे ज्ञात करेंगे सर? तो इसको बेटा ऐसे निकालेंगे, साइन इनवर्स जीरो बराबर मानेंगे थीटा, तो यहां से साइन थीटा बराबर हो जाएगा जीरो के, और यहां से थीटा बराबर आ जाएगा जीरो डिग्री के, तो जीरो डिग्री पर मान जीरो होता है, ठीक है। अच्छा इसके अलावा साइन इनवर्स एक का मान कितना होता है, इसको भी थीटा मान लो, तो साइन थीटा बराबर एक। अब माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच में एक कहां पर होता है, पाई बाई टू पर, तो साइन पाई बाई टू बराबर एक होता है, तो थीटा बराबर आ जाएगा पाई बाई टू, ठीक है। सेम ऐसे ही साइन इनवर्स माइनस एक बराबर थीटा, तो साइन थीटा बराबर हो जाएगा माइनस एक के, तो sine of minus pi by two का मान माइनस एक होता है, तो थीटा बराबर माइनस पाई बाई टू हो जाएगा।
ऐसे ही साइन इनवर्स ऑफ़ एक बटे दो, इसको थीटा मानोगे तो साइन थीटा बराबर वन बाई टू हो जाएगा मतलब साइन पाई बाई सिक्स तो थीटा बराबर पाई बाई सिक्स हो जाएगा। ऐसे ही साइन इनवर्स एक बटे वर्गमूल दो बराबर थीटा तो साइन थीटा बराबर वन बाई रूट टू हो जाएगा, यानी ये हो जाएगा साइन पाई बाई फोर तो यहाँ से थीटा बराबर पाई बाई फोर आ जाएगा। सेम ऐसे ही साइन इनवर्स वर्गमूल तीन बटे दो बराबर थीटा मानोगे तो साइन थीटा बराबर वर्गमूल तीन बटे दो हो जाएगा मतलब साइन पाई बाई थ्री हो जाएगा तो थीटा बराबर पाई बाई थ्री हो जाएगा। तो इन सब के आधार पर बेटा आप ग्राफ बनाते हैं, ठीक है? तो यहाँ पर देखो, यहाँ पर हो जाएगा ज़ीरो, यहाँ कहीं मान लो पाई बाई सिक्स है, यहाँ पर मान लीजिए पाई बाई थ्री है, यहाँ पर मान लो बेटा पाई बाई टू है। सेम ऐसे ही यहाँ पर माइनस पाई बाई टू हो जाएगा, ठीक है? अब देखिए ज़ीरो पर ज़ीरो है, पाई बाई टू पर बेटा एक है, पाई बाई टू पर मान बेटा एक है, ओके, और माइनस पाई बाई टू पर माइनस एक है, माइनस पाई बाई टू पर बेटा माइनस एक है, पाई बाई टू पर एक है। तो इस प्रकार का बेटा ग्राफ बनेगा। कुछ बच्चों इस तरीके का इसका ग्राफ होगा, इस तरीके का बेटा ग्राफ होता है साइन इनवर्स एक्स का माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू में। किताब में आप देखोगे बहुत बड़ा ग्राफ बना रखा है भाई, इस तरीके से ग्राफ बना रखा है पूरा की पूरा। बेसिकली उन्होंने क्या किया है कि जो y बराबर साइन एक्स का ग्राफ था ना, उसमें केवल उन्होंने एक्स अक्ष और वाई अक्ष को इंटरचेंज कर दिए, बट हमें जो ग्राफ चाहिए ना वो बेटा यही चाहिए, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू वाला, यही हमारा ग्राफ इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो ये होता है बेटा साइन इनवर्स एक्स का आलेख, ये बेटा साइन इनवर्स एक्स का आलेख होता है, ठीक है, क्लियर। चलिए क्लियर बेटा। अच्छा अब देखिए बच्चों, यदि आप साइन एक्स और साइन इनवर्स एक्स इन दोनों के ग्राफ को एक साथ बनाओगे तो आपको क्या मिलेगा। मान लो ये एक्स अक्ष है, ये बेटा वाई अक्ष है, यहां पर है जीरो, यहां पर है पाई बाई टू, यहां पर है पाई, यहां है थ्री पाई बाई टू, यहां पर है टू पाई, यहां पर है माइनस पाई बाई टू, यहां पर है माइनस पाई, यहां है minus three pi by two. सबसे पहले हम साइन एक्स का आलेख बनाते हैं। तो बेटा साइन एक्स का आलेख बनता है इस प्रकार का। यहां मान लीजिए बेटा एक है, यहां पर मान लीजिए माइनस का एक है।
ठीक है, तो साइन एक्स का आलेख बनता है बेटा इस प्रकार का। ठीक है, ये होता है बेटा साइन एक्स का आलेख। अब बात करें हम साइन इनवर्स एक्स की, तो वो माइनस एक से एक के बीच होता है। अब माइनस एक देखिए क्या होगा, पाई बाई टू का मान कितना हो जाएगा, एक पॉइंट पांच सात, तो माइनस एक से एक बेटा इधर की तरफ हो जाएगा। ठीक है, पाई बाई टू यहां कहीं होगा और माइनस पाई बाई टू बेटा यहां कहीं हो जाएगा। तो इसका आलेख बनता है बेटा इस तरीके का। ठीक है, इसका आलेख बनता है इस तरीके का, इस तरीके का बेटा इसका आलेख बनता है। बेसिकली आप इन दोनों आलेखों को देखोगे तो आप पाओगे कि y बराबर x रेखा में एक दूसरे के दर्पण प्रतिबिंब होते हैं। ठीक है सर, इंडिया में कितने आईआईटी कॉलेज हैं? देखो बेटा, वैसे तो इंडिया में अभी आईआईटी के कॉलेज की संख्या बढ़ गई है, आई थिंक तेरह के जने पंद्रह आईआईटी कॉलेज हो चुके हैं। एग्जैक्ट मुझे याद नहीं है, बट आप तेरह पंद्रह आईआईटी कॉलेज हो चुके हैं, जिनमें से टॉप जो सात है ना वही मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ठीक है, ठीक है बेटा, मोस्ट इंपॉर्टेंट जो सात है वही इंपॉर्टेंट है। चलिए मैं आपको एग्जैक्ट बता देता हूं कितने आईआईटी कॉलेज हैं, कितने टोटल आईआईटी कॉलेज है इंडिया में, मैं आपको बता देता हूं। ट्वेंटी थ्री है बेटा, जिनमें से बेटा सोलह आईआईटी आपके दो हज़ार चार के बाद में बने हैं। ठीक है, ओके बेटा, क्लियर। तो यहां तक सबको समझ में आ गया? बताइए बच्चों, ये समझ में आ गया? देखो बेटा, ये साइन एक्स का ग्राफ है, साइन इनवर्स एक्स का ग्राफ है, और ये y बराबर x में एक दूसरे के दर्पण प्रतिबिंब हैं। ठीक है, ओके।
तो ये है बेटा साइन इनवर्स एक्स का प्रांत परिसर आलेख। प्रांत होता है माइनस एक से एक, परिसर होता है माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, और ग्राफ बेटा इस प्रकार का होता है। ओके, अब देखो यहाँ पर क्वेश्चन किस तरीके के बनते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। जैसे आपसे पूछेगा बताइए साइन इनवर्स ऑफ वर्गमूल तीन बटे दो का मुख्य मान क्या होगा, मुख्य मान ज्ञात कीजिए। अब देखो बेटा इस प्रकार के प्रश्नों को आपको कैसे सॉल्व करना है। तो सबसे पहले आपको मानना है, माना साइन इनवर्स वर्गमूल तीन बटे दो बराबर है थीटा के, और ये थीटा जो होगा वो माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच में होगा। तो यहाँ से साइन थीटा बराबर हो जाएगा वर्गमूल तीन बटे दो के। अब माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच में वर्गमूल तीन बटे दो साइन के टेबल में कहाँ होता है, ये होता है साइन पाई बाई थ्री पर। तो यहाँ से थीटा बराबर आ जाएगा पाई बाई थ्री, जो कि इसके बीच में भी है। तो इस प्रकार से बेटा आपको इस तरीके के प्रश्नों को हल करना है। क्लियर एवरीवन? चलिए चलिए बेटा अब आज की क्लास को यहीं पे स्टॉप करते हैं। ओके, एक क्वेश्चन मैं आपको दे रहा हूं करने के लिए। इस क्वेश्चन का आंसर बेटा आप मुझे इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिख के बताइएगा। आपको बेटा साइन इनवर्स ऑफ माइनस एक बटे दो plus sine inverse of minus एक का मान ज्ञात करना है। इसका जो भी मान आए वो आप मुझे इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिख के बताइएगा। ये मैं आपको एज ए होमवर्क के तौर पर दे रहा हूं, ठीक है। चलिए अब आज की क्लास को मैं पे स्टॉप करते हैं। कॉस एक्स के बारे में हम नेक्स्ट क्लास में बात करेंगे, ठीक है। चलिए अब समय हो गया आपकी आज की क्विज का, तो सही बच्चे तैयार हो जाएंगे क्विज के लिए। आपके सामने बेटा आ रहा है क्विज का प्रश्न, जो कि ये है। यहाँ पर देखो कॉस थीटा बराबर एक बटे दो दे रखा है, तो आपसे साइन थ्री थीटा का मान पूछा जा रहा है। बताइए बेटा साइन थ्री थीटा का मान क्या होगा। हाँ बेटा क्लास आपकी डेली होती है शाम के छह बजे, शाम के छह बजे डेली बच्चों आपकी क्लास होती है, Deepak Sir Maths पर भी और Doubtnut के ऐप पर भी, दोनों जगह पर बेटा क्लास होती है शाम के छह बजे। इंडिया के सबसे बेहतरीन हिंदी माध्यम के एजुकेशनल प्लेटफॉर्म पर बेटा आपकी क्लास हो रही है, ठीक है। एंड यार मैं आप सभी से बेटा रिक्वेस्ट करता हूं कि आप सब लोग प्ले स्टोर पर जाकर के यार एक बार ऐप को रेटिंग तो दो। मैं चाहता हूं बेटा आप सब लोग ऐप को फाइव स्टार रेटिंग दो। देखिए Doubtnut आप सबके लिए बेटा इतनी हेल्प कर रहा है, तो यार आप लोग को भी करनी चाहिए ना भाई Doubtnut की हेल्प। तो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों तक पहुंच सके ये ऐप, इसलिए बेटा आप लोग प्ले स्टोर पर जाइए और Doubtnut को फाइव स्टार रेटिंग दीजिए, ठीक है। फाइव स्टार रेटिंग दीजिए बेटा।
हाँ बेटा आप दे सकते हो, ठीक है। चलिए इसका आंसर बताइए, इसके बाद अगले क्वेश्चन का आंसर बताइए। साइन इनवर्स एक्स का परिसर है, बताइए बेटा साइन इनवर्स एक्स का परिसर क्या होगा? साइन इनवर्स एक्स का परिसर बताइए बच्चों, बताइए बेटा साइन इनवर्स एक्स का परिसर क्या होगा? चलिए आपका ऑप्शन, आपका समय होता है यहां पर समाप्त। अब देखो कितना आसान क्वेश्चन है, कॉस थीटा बराबर एक बटे दो दे रखा है, तो थीटा बराबर क्या हो जाएगा यहां से पाई बाई थ्री, तो क्या साइन तीन गुणा पाई बाई थ्री, तो ये कट गया, क्या आ गया साइन पाई, साइन पाई का मान कितना होता है जीरो। कितना आसान क्वेश्चन था, बी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा, बी ऑप्शन बेटा राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, कितना आसान क्वेश्चन था देखो। ओके चलिए अब इसके बाद अगले क्वेश्चन पर देखो, साइन इनवर्स एक्स का परिसर क्या होता है, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, तो डी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। इतने आसान बेटा क्वेश्चन थे।
हेलो मेरे प्यारे बच्चों, very good evening to all of you. स्वागत है आप सभी का आपके इस प्यारे से चैनल Deepak Sir Maths पर और Doubtnut पर। बच्चों, मैं आज आप सभी के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास लेकर के आया हूं, जिसमें बेटा हम Class 12th की मैथ्स के सेकंड चैप्टर प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करेंगे। टॉपिक का नाम है प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलनों के प्रांत, परिसर तथा आलेख। देखिए बच्चों, जैसा कि मैंने आप सभी को पिछली क्लास में, पिछली क्लास का मतलब कल की क्लास में सबसे पहले साइन इनवर्स एक्स के प्रांत, परिसर तथा आलेख के बारे में बताया था। इसके अलावा हमने प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन के बारे में भी काफी इंपॉर्टेंट बातें डिस्कस की। अब आज बेटा मैं आपको अन्य प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलनों के प्रांत, परिसर तथा आलेख के बारे में बताऊंगा। बच्चों, आज की आपकी जो क्लास होने वाली है ना बेटा, ये आप सबके लिए बहुत इंपॉर्टेंट क्लास होने वाली है, बिकॉज मैं आप सभी को ऐसी बातें बता रहा हूं, ऐसा ज्ञान दे रहा हूं जो कि बेटा आपको किताबों में भी नहीं मिलेगा। किताबों में आप पढ़ोगे तो आपको समझ में नहीं आएगा। ऐसे पॉइंट्स बच्चों मैं आपको बता रहा हूं, और मैं आपको बता दूं कि यही पॉइंट बेटा प्रतियोगी परीक्षाओं में भी काफी काम आते हैं। ठीक है, तो मेरा आप सभी से, हर एक बच्चे से ये हाथ जोड़ करके अनुरोध है कि वो आखिरी तक इस क्लास में बना रहेगा। ये क्लास बेटा आप सबके लिए बहुत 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 इंपॉर्टेंट क्लास होने वाली है। ओके, चलिए अब सबसे पहले जितने भी बच्चों ने क्लास को ज्वाइन कर लिया है, सारे बच्चे जल्दी से थम्स अप करेंगे सो दैट पता लग सके किस किस बच्चे ने क्लास को ज्वाइन कर लिया है। एक बार जल्दी से सभी बच्चे थम्स अप करिए। Thumbs up everyone, thumbs up. सभी बच्चे जल्दी से जल्दी थम्स अप करिए। थम्स अप करो बेटा जल्दी जल्दी सभी बच्चे, सभी बच्चे जल्दी से जल्दी थम्स अप करो। थम्स अप करिए बेटा जल्दी से जल्दी सही बच्चे थम्स अप कीजिए। Good evening everyone, good evening, good evening बच्चों, गुड इवनिंग सभी बच्चों को गुड इवनिंग। जल्दी से जल्दी सभी बच्चे थम्स अप कीजिए। थम्स अप बेटा, थम्स अप।
सारे बच्चे थम्स अप करो, thumbs up everyone, thumbs up. कौन चैप्टर होगा बेटा? होगा सर? बेटा ये सेकंड चैप्टर है, Class 12th की मैथ का सेकंड चैप्टर है। आप लोगों ने बेटा थंबनेल देखा होगा, लिखा हुआ है यहां पर चैप्टर दो, सी एच, सी एच का मतलब क्या? चैप्टर है, चैप्टर दो, लेक्चर नंबर दो। ओके बेटा, ठीक है, ओके। चलिए सही बच्चे रेडी हैं फिर आज की क्लास के लिए? Everyone ready? Ready my army? अब जिन बच्चों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, फटाक से बेटा सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस करिए। साथ में जिन बच्चों ने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है, जल्दी से लाइक करो और शेयर करिए सारे बच्चे अपने सभी दोस्तों के साथ ये वाली क्लास। लाइक और शेयर बेटा जरूर करें, ठीक है। वहीं जिन बच्चों ने अभी तक मेरे यानी दीपक सर के टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है, जल्दी से बेटा ज्वाइन कर लीजिए। लिंक बेटा डिस्क्रिप्शन में भी दिया गया है। इसके अलावा आप टेलीग्राम पर सर्च भी कर सकते हो Deepak Sir Maths। इसके अलावा बच्चों मैं आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट और करना चाहता हूं कि यार आप लोग प्लीज प्ले स्टोर पर जाकर के Doubtnut को रेटिंग अवश्य दें। देखिए बेटा, आपकी रेटिंग से हमें ये पता लगेगा कि हमारा ऐप आप सबके लिए कितना ज़्यादा हेल्पफुल है, ठीक है। तो प्लीज़ मैं आप सभी से ये रिक्वेस्ट करता हूं कि आप सभी गूगल प्ले स्टोर पर जाकर के Doubtnut ऐप को रेटिंग दें। ओके बेटा, ठीक है। चलिए, होमवर्क का answer minus pi by three था। ओके, सभी बच्चों ने होमवर्क किया ना? होमवर्क किया बेटा सभी बच्चों ने? सभी के सभी बच्चों ने होमवर्क किया था? नहीं किया? क्यों नहीं किया भाई? क्यों नहीं किया बेटा होमवर्क? होमवर्क तो करना चाहिए था ना।
करना चाहिए था ना बेटा होमवर्क, तो फिर क्यों नहीं किया? ये तो अच्छी बात नहीं है बेटा। Good evening everyone, good evening. Deepak sir की आर्मी रेडी है? सिफा खान आ चुकी है, ओके। आपने किया सिफा खान होमवर्क, तो क्या आंसर आया बेटा? कल सीएसके हार गया तो क्या हो गया भाई? हार जीत तो बेटा चलती रहती है। देखो मैच का रिजल्ट या तो हार होगा या जीत होगा, ठीक है। हाँ सोनम बेटा, ये तो मैं आपसे बोल रहा था कि गोपाल साहू सर के चैनल पर फिजिक्स चल रही है। सर प्रश्नावली क्यों नहीं कराते हैं? बेटा देखो मैं आपको यहाँ पर इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवाता हूँ, सारे क्वेश्चन यहाँ पर बेटा मैं आपको नहीं करवाता हूँ। यदि बेटा आपको एनसीईआरटी के हर एक क्वेश्चन का आंसर चाहिए तो इसके लिए या तो बेटा आपको Doubtnut App के पेड कोर्स को खरीदना होगा, उसमें मैं आपको सारे क्वेश्चन करवाऊंगा। अदरवाइज आप Doubtnut पर भी क्वेश्चंस के आंसर देख सकते हो, ठीक है। तो यदि एक एक क्वेश्चन का आंसर चाहिए तो इसके लिए बेटा आपको हमारे पेड कोर्स को खरीदना पड़ेगा। नीचे नंबर दिया जा रहा है, उस पर कॉल कर लीजिए, ठीक है। Thank you very much Manoj Kumar, thank you very much बेटा। नहीं बेटा, 4 अप्रैल से कहीं स्टार्ट नहीं होने वाली थी, पहले स्टार्ट होने वाली थी। विपिन सर के चैनल का नाम Vipin sir physics, Vipin sir के चैनल का नाम है बेटा विपिन सर फिजिक्स, ओके। चलिए चलिए बच्चों अब शुरू करते हैं अपनी आज की क्लास को। आज की क्लास में बेटा हम प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलनों के प्रांत परिसर व आलेख के बारे में बात करने वाले हैं। तो जैसा कि बच्चों मैंने आप सभी को पिछली क्लास में साइन इनवर्स एक्स के प्रांत परिसर व आलेख के बारे में बताया था। तो देखो साइन एक्स का ग्राफ ये होता है, ये एक आवर्ती फलन है, ये बेटा एक एक के आच्छादक नहीं है। तो हमने क्या किया, इसके छोटे छोटे से टुकड़े कर लिए। यहां पर एक टुकड़ा बना माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, एक बना पाई बाई टू से थ्री पाई बाई टू, एक थ्री पाई बाई टू से फाइव पाई बाई टू, एक फाइव पाई बाई टू से सेवन पाई बाई टू, एक minus three pi by two से माइनस पाई बाई टू, एक minus five pi by two से minus three pi by two, एक minus seven pi by two से minus five pi by two. तो ऐसे बेटा हमारे पास में काफी सारे टुकड़े बने, ठीक है। ये बच्चों हमारे पास काफी सारे टुकड़े बने, ठीक है बेटा।
टॉपर बच्चे लोग कौन सा सब्जेक्ट लिए बेटा? सबने मैथ साइंस लिए, ठीक है। मोस्टली बच्चों ने मैथ साइंस ली है, कुछ बच्चों ने बायोलॉजी ली है। ओके, क्लियर बेटा? क्लियर ये चीज? तो यहां पर हमने इनको छोटे छोटे हिस्सों में तोड़ दिया, छोटे छोटे हिस्सों में बेटा हमने इसको तोड़ दिया। ओके बेटा, ओके। अच्छा, अब इसमें से ये जो हमारा हिस्सा था ना माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू वाला, इस हिस्से को हमने विशेष नाम दिया और इसको हमने बोला मुख्य मान शाखा, ठीक है। इसको बेटा हमने मुख्य मान शाखा बोला और फिर हमने साइन इनवर्स एक्स का ग्राफ बनाया जो कि कुछ इस प्रकार का ग्राफ होता है, बट मैंने आपको केवल इतना सा ग्राफ बना के बताया क्योंकि जो मेन ग्राफ है ना बेटा वो हमारा यही है, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू वाला, जो अभी मैंने ब्लैक कलर से दर्शाया है। ये होता है बेटा साइन इनवर्स एक्स का आलेख, ठीक है। ये बच्चों साइन इनवर्स एक्स का आलेख होता है। ओके बेटा, बेटा ये चीज तो मैंने आपको पिछली क्लास में बता दी थी कि इसके एक एक ही आच्छादक बनाने के लिए हमने इसके प्रांत को छोटे छोटे हिस्सों में तोड़ा, जिनमें से एक हिस्सा था माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू वाला, इसे हमने मुख्य मान शाखा बोला और इसमें साइन एक्स का ग्राफ इस प्रकार, साइन इनवर्स एक्स का ग्राफ इस प्रकार का होता, ठीक है। अच्छा, इसके अलावा बच्चों हमने साइन इनवर्स एक्स का प्रांत देखा। देखिए बेटा साइन इनवर्स एक्स का प्रांत क्या हो जाएगा, साइन इनवर्स एक्स का प्रांत, प्रांत होता है बेटा माइनस एक से एक और परिसर होता है माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू। ये बेटा इसके प्रांत और परिसर होते हैं। प्रांत माइनस एक से एक, परिसर होता है माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, ठीक है बेटा। अच्छा, इसके बाद प्रांत और परिसर के बाद में, ठीक है, इसके बाद अब हम लोग बात करते हैं अन्य प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन के बारे में, ठीक है। साइन इनवर्स एक्स सबको समझ में आ गया ना? प्रांत होता है माइनस एक से एक, परिसर होता है माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू। वहीं बेटा इसका ग्राफ कुछ इस प्रकार का होता है, ठीक है। क्लियर है सभी को? बताइए बेटा, सबको क्लियर है?
नहीं बेटा, रिकॉर्डेड क्लास नहीं है, लाइव क्लास चल रही है आपकी। ये बच्चों लाइव क्लास चल रही है आपकी। ओके बेटा, लाइव क्लास है बेटा ये। हाँ बेटा मैं डेली क्लास लेता हूँ, डेली आपकी शाम को छह बजे क्लास चलती है, ठीक है। साक्य बेटा मैंने कल की क्लास में बताया था डिटेल में, आप प्लीज कल की क्लास को देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए अब इसके बाद चलते हैं हम अन्य प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन पर। अगला है हमारा कॉस इनवर्स एक्स। चलिए हम इसके बारे में बात करते हैं, ठीक है। अब कॉस इनवर्स एक्स के बारे में बात करने से पहले बच्चों आपको कॉस एक्स का आलेख पता होना चाहिए। तो बेटा कॉस एक्स का आलेख होता है कुछ इस प्रकार का। ये होता है बेटा कॉस एक्स का आलेख, ठीक है। आप सबने बेटा ग्यारहवीं क्लास में पढ़ा होगा कॉस एक्स का आलेख। तो कॉस एक्स का आलेख बच्चों इस प्रकार का होता है, ठीक है बेटा, इस प्रकार का होता है आपका कॉस एक्स का आलेख। सबने पढ़ा है ना? नोटिफिकेशन क्यों नहीं आती? आती होगी बेटा आपके पास नोटिफिकेशन तो आती होगी बेटा नोटिफिकेशन। हाँ बेटा डेली यूट्यूब पर भी क्लास चलती है और ऐप पर भी क्लास चलती है। डेली बेटा यूट्यूब पर भी क्लास चलती है और ऐप पर भी क्लास चलती है, दोनों जगहों पर बेटा क्लास चलती है। हेलो रंजना सिंह, पढ़ा है ना सबने? अच्छा अब ध्यान से देखना, यहां पर ध्यान से देखना बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट बात अब हम करने वाले हैं यहां पर, ठीक है। देखो कॉस एक्स के आलेख को ध्यान से देखिए बेटा, ये आलेख भी बच्चों एक आवर्ती फलन का आलेख है, क्योंकि यहां पर देखो बेटा जो मान यहां पर है वही सेम मान यहां पर है, वही सेम मान बेटा यहां पर भी है। तो इसका मतलब कॉस एक्स भी अपने मान को दोहरा रहा है। एग्री करते हैं सारे बच्चे इस बात को कि कॉस एक्स भी अपने मान को दोहरा रहा है, है ना।
जो मान यहाँ पर है वो मान यहाँ पर है। आप चेक करना चाहो तो देखो एक्स अक्ष के समांतर रेखा खींचोगे तो ये देखो कितनी जगह पर काटती है, काफी जगह पर काट रही है। तो इसका मतलब ये एक एक के आच्छादक नहीं है। अब इसका प्रतिलोम ज्ञात करना है तो इसको एक एक के आच्छादक बनाना पड़ेगा। तो इसे भी बेटा हम छोटे छोटे हिस्सों में यहां पर तोड़ेंगे। अब देखिए वो हिस्से क्या होंगे, वो हिस्से बेटा क्या होंगे। तो यहां पर बेटा एक हिस्सा हमने बनाया ये जीरो से पाई वाला, एक बनाया पाई से टू पाई वाला, एक टू पाई से थ्री पाई वाला, एक थ्री पाई से फोर पाई वाला, एक माइनस पाई से जीरो वाला, एक माइनस टू पाई से माइनस पाई वाला, एक माइनस थ्री पाई से माइनस टू पाई वाला, एक माइनस फोर पाई से माइनस थ्री पाई वाला। ये बेटा हमने यहां पर हिस्से बनाए। ठीक है बेटा, ये हमारे यहां पर हिस्से हो गए। ठीक है, अब इन सभी हिस्सों में आप देखिए कि कॉस एक्स एकैकी तथा आच्छादक है। ठीक है, तो यहां पर देखो बेटा हमारे पास हिस्से क्या क्या आए। पहला हिस्सा आया कॉस एक्स का, पहला आया कॉस एक्स का हिस्सा जीरो से पाई, और इसमें मान कहां से कहां तक है, माइनस एक से एक तक। दूसरा हिस्सा आया कॉस एक्स का पाई से टू पाई, इसमें भी माइनस एक से एक है। तीसरा हिस्सा आया कॉस एक्स का टू पाई से थ्री पाई, इसमें भी माइनस एक से एक है। चौथा हिस्सा आया कॉस एक्स का थ्री पाई से फोर पाई, इसमें भी माइनस एक से एक है। ठीक है, इसके बाद अगला हिस्सा आया कॉस एक्स का, और देखिए बेटा कौन से हिस्से आए। तो ये तो हमने इधर की बात करी, इधर की बात करें तो माइनस पाई से जीरो का भी एक हिस्सा आया, टू माइनस एक से एक, एक हिस्सा आया माइनस टू पाई से माइनस पाई, इसमें माइनस एक से एक, एक हिस्सा आया माइनस थ्री पाई से माइनस टू पाई, यहां पर भी माइनस एक से एक। तो ये बेटा हमारे पास हिस्सा है एक, इसके अलावा माइनस फोर पाई से माइनस थ्री पाई भी आ गया।
तो ये बेटा हमारे पास इससे आ गया। क्लियर बेटा? इनमें कॉस एक्स एक एक तथा आच्छादक है, ठीक है। अब देखो कॉस इनवर्स एक्स होता क्या है, ये मैं आपको बताता हूं। भाई कॉस एक्स से हमें इसका प्रतिलोम ज्ञात करना है, तो मैंने इसको y के बराबर मान लिया। तो यहां से बेटा x बराबर हो जाता है कॉस इनवर्स y के, ठीक है। ये हमारे पास जी ऑफ वाई आ गया, यहां से जी ऑफ एक्स बराबर हो जाता है कॉस इनवर्स एक्स के। तो ये होता है बेटा कॉस एक्स का प्रतिलोम, कॉस इनवर्स एक्स, ठीक है। अच्छा, अब यहां पर देखिए बेटा कॉस इनवर्स एक्स क्या होगा, तो इस वाली रेंज में कॉस इनवर्स एक्स माइनस एक से एक से लेकर के जीरो से पाई में परिभाषित होगा। इस वाले में कॉस इनवर्स एक्स माइनस एक से एक से लेकर के पाई से टू पाई में परिभाषित होगा। भाई आप लोग जानते हो कि यदि एफ ए से बी में परिभाषित हो तो उसका व्युत्क्रम या प्रतिलोम जी बी से ए में परिभाषित होता है। सारे बच्चे ये बात जानते हैं अच्छे से कि यदि एफ ए से बी में परिभाषित है तो उसका प्रतिलोम जी बी से ए में परिभाषित होता है, है ना भाई? सारे बच्चे ये बात जानते हैं? बताइए बेटा, ये जो चीज मैंने लिखी है ये समझ में आ गई ना? क्योंकि देखो यही मैं आपको ग्राफ समझा रहा हूं, इसके बाद तो मैं आपको डायरेक्ट बताऊंगा tan x, tan inverse x का, कॉट इनवर्स एक्स का, सेक इनवर्स एक्स का, कॉसेक इनवर्स एक्स का, इनके ग्राफ तो मैं आपको डायरेक्ट बताऊंगा, बस ये ग्राफ आपको मैं समझा रहा हूं। समझ में आ गया ना भाई? सिंपल सी बात है यार कि f यदि समुच्चय a से b में परिभाषित है तो उसका व्युत्क्रम f इनवर्स b से a में परिभाषित होता है। आप सबने बेटा पिछले चैप्टर में पढ़ा है, यदि नहीं पढ़ा है तो प्लीज पढ़िए, क्योंकि बार बार तो मैं सेम चीज नहीं रिपीट करता रहूंगा, है ना। चलिए अब यहां पर देखिए हमारे पास इस वाले, इस शाखा में कॉस इनवर्स एक्स माइनस एक से एक से लेकर के पाई से टू पाई हो जाएगा। इस वाली में, इसमें बेटा कॉस इनवर्स एक्स माइनस एक से एक से लेकर टू पाई से थ्री पाई में हो जाएगा। इस वाली में कॉस इनवर्स एक्स माइनस एक से एक से लेकर के थ्री पाई से फोर पाई में हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद इस वाली में देखो, इसमें कॉस इनवर्स एक्स माइनस एक से एक से लेकर के माइनस पाई से जीरो में हो जाएगा।
इसमें कॉस इनवर्स एक्स माइनस एक से एक से लेकर के माइनस टू पाई से माइनस पाई में हो जाएगा। यहाँ कॉस इनवर्स एक्स माइनस एक से एक से लेकर के माइनस थ्री पाई से माइनस टू पाई में हो जाएगा। इसमें कॉस इनवर्स एक्स माइनस एक से एक से लेकर के माइनस फोर पाई से माइनस थ्री पाई में हो जाएगा, इनमें हो जाएगा। ठीक है, ठीक है बेटा, इसमें हमारा कॉस इनवर्स एक्स हो जाएगा। अब ये तो हमारे पास काफी सारी शाखाएं हैं। अब जैसे साइन इनवर्स एक्स में हमने एक मुख्य मान शाखा देखी, तो ऐसे में इनमें से कौन सी वो शाखा लें जो हमारी मुख्य मान शाखा कहलाए, तो वो बेटा होगी आपकी ये पहले वाली शाखा। ये जो पहली शाखा आपको नजर आ रही है ना, ये कहलाएगी बेटा आपकी मुख्य मान शाखा। ठीक है बेटा, ये आपकी मुख्य मान शाखा है। ओके बच्चों, ये आपकी बेटा मुख्य मान शाखा है। क्लियर बेटा, ये है आपकी मुख्य मान शाखा। ठीक है, तो कॉस इनवर्स एक्स की मुख्य मान शाखा क्या आ गई? कॉस इनवर्स एक्स की बेटा मुख्य मान शाखा हमारे पास आ चुकी है माइनस एक से एक से लेकर के जीरो से पाई। ये बेटा मुख्य मान शाखा आ चुकी है कॉस इनवर्स एक्स की, माइनस एक से एक टू जीरो से पाई। ठीक है, ठीक है बेटा, यहां तक सबको समझ में आ गया? बताइए बेटा, यहां तक सभी बच्चों को समझ में आ गया ना? क्लियर है? ठीक है, चलिए अब इसके बाद बेटा हम लोग बनाते हैं कॉस इनवर्स एक्स का आलेख। ठीक है, देखिए कॉस इनवर्स एक्स का आलेख कैसा बनेगा। तो यहां पर मैंने बनाया एक्स अक्ष। देखिए पूरा आलेख मैं आपको नहीं बना रहा हूं, केवल जीरो से पाई वाला जो हमारे काम का आलेख है ना वही मैं आपको बनवा रहा हूं। ठीक है, तो ये हो गया एक्स अक्ष, ये हो गया बेटा वाई अक्ष। एक्स अक्ष में आपको माइनस एक से एक में चलना है, यहां जीरो। यहां पर आपको बेटा जीरो से पाई में चलना है, तो यहां पर मान लो पाई बाई टू है, यहां पर हो गया आपका पाई। ठीक है, तो एक काम करिए, यहां पर माइनस एक और एक पर एक लक्ष्मण रेखा खींच देते हैं।
इस तरीके से। अब देखिए बेटा कॉस इनवर्स एक्स का आलेख कैसा बनेगा, कॉस इनवर्स एक्स का आलेख कैसा बनेगा, ध्यान से देखिए, ठीक है। तो बेटा जी मैंने आपको बताया अभी कि y बराबर यदि cos x है सो x बराबर है cos इनवर्स y के, ठीक है। अब देखो बेटा cos जीरो का मान कितना होता है, एक, तो यहां से cos इनवर्स एक का मान जीरो हो जाएगा, ठीक है। cos पाई बाई सिक्स का मान कितना होता है, वर्गमूल तीन बटे दो कॉस साठ डिग्री का, और कॉस इनवर्स वर्गमूल तीन बटे दो का मान हो जाएगा पाई बाई सिक्स, ठीक है। कॉस पाई बाई फोर का मान कितना होता है, एक बटे वर्गमूल दो, सो कॉस इनवर्स एक बटे वर्गमूल दो बराबर हो जाएगा पाई बाई फोर के, ओके। इसके बाद कॉस पाई बाई थ्री, इसका मान हो जाएगा बेटा वर्गमूल तीन, सॉरी एक बटे दो के बराबर। कॉस पाई बाई थ्री का मान हो जाएगा बेटा एक बटे दो के बराबर। सो कॉस इनवर्स एक बटे दो बराबर हो जाएगा पाई बाई थ्री के, ठीक है। इसके बाद कॉस पाई बाई टू, इसका मान होता है बेटा जीरो के बराबर, तो इसका मतलब कॉस इनवर्स जीरो का मान हो जाएगा पाई बाई टू के बराबर। ये बेटा मान हो जाएंगे, ठीक है, ये बच्चों हमारे मान हो जाएंगे। क्लियर बेटा, ये हमारे मान हो जाएंगे। अब इन सब मानों के आधार पर हम ग्राफ बनाएंगे। तो देखो कॉस इनवर्स एक का मान कितना है, कॉस इनवर्स एक का मान है जीरो, तो एक पर मान जीरो हो जाएगा, ठीक है भाई। इसके अलावा कॉस इनवर्स वर्गमूल तीन बटे दो का मान है पाई बाई सिक्स। अब वर्गमूल तीन बटे दो कहां पर होगा बेटा, वर्गमूल तीन बटे दो होगा यहां कहीं, तो इस पर मान पाई बाई सिक्स है, ठीक है। उसके बाद पाई बाई टू पर मान कितना है, कॉस इनवर्स जीरो बराबर है पाई बाई टू, यहां पर जीरो हो जा रहा है, ठीक है। देन इसके बाद में कॉस इनवर्स, अब आगे भी चलेंगे तो देखो कॉस इनवर्स माइनस एक बराबर होगा पाई के, ठीक है, तो यहां पर पाई हो जाएगा, ओके। तो इसका आलेख होगा बेटा कुछ इस तरीके का। ये होता है बेटा कॉस इनवर्स एक्स का आलेख, ठीक है। ये बच्चों कॉस इनवर्स एक्स का आलेख होता है।
इस तरीके का बेटा। ओके बच्चों, ये हमारा कॉस इनवर्स एक्स का आलेख होता है। ठीक है, कॉस इनवर्स एक्स का आलेख बेटा इस प्रकार का होता है। क्लियर बेटा? चलिए नाउ इसके प्रांत और परिसर की बात करें तो कॉस इनवर्स एक्स का प्रांत क्या होगा? कॉस इनवर्स एक्स का प्रांत, कॉस इनवर्स एक्स का बेटा प्रांत हो जाएगा माइनस एक से एक, और इसका परिसर होगा जीरो से पाई। प्रांत ये, परिसर ये, और आलेख बेटा ऐसा होता है। ठीक है बेटा, क्लियर? प्रांत परिसर आलेख समझ में आ गए? चलिए अब इसके बाद यहां पर हम कुछ क्वेश्चन देखते हैं। तो देखो क्वेश्चन कैसे आते हैं। क्वेश्चन बेटा ऐसे आते हैं, जैसे मान लीजिए मैंने आपसे पूछा बताओ कॉस इनवर्स ऑफ माइनस वर्गमूल तीन बटे दो का मान क्या होगा, मुख्य मान क्या होगा। ठीक है, तो देखो इस प्रश्न का आंसर हम कैसे देंगे। सबसे पहले बेटा हम यहां पर मानेंगे, माना कॉस इनवर्स ऑफ माइनस वर्गमूल तीन बटे दो बराबर है थीटा के। ठीक है, सबसे पहले बेटा यहां पर हम ये मानेंगे कि कॉस इनवर्स ऑफ वर्ग माइनस वर्गमूल तीन बटे दो बराबर होगा थीटा के। ओके बेटा, ये हमने यहां पर मान लिया। ठीक है, अच्छा फिर यहां पर हम लिखेंगे थीटा। अब थीटा का मान जीरो से पाई के बीच में होगा। थीटा का मान बेटा जीरो से पाई के बीच होगा। सर नई बुक कौन आने वाली है ट्वेल्थ क्लास के लिए मैथ की? बेटा ट्वेल्थ क्लास के लिए बुक अभी आप मत लीजिएगा चाहे तो, क्योंकि अभी देखो एनसीईआरटी ने तो अपनी बुक चेंज कर दी है, बट आप लोग डिफरेंट डिफरेंट बुक्स बोर्ड्स हैं। अब आपके बोर्ड में बेटा एनसीईआरटी बेस्ड बुक फॉलो होती है, तो क्या पता आपके यहां पर भी बुक चेंज हो जाए। अभी वैसे बोर्ड की तरफ से कोई ऑफिशियल इंफॉर्मेशन इसके बारे में नहीं आई है, इसी वजह से मैं आप लोगों को भी क्लियर नहीं बता पा रहा हूं। ओके, जैसे ही आपका बोर्ड सिलेबस बताएगा बेटा आप लोगों का इस साल का, तुरंत मैं आपको बता दूंगा कि आपको कौन सी बुक लेनी है, पिछले वाली एनसीईआरटी लेनी है या नई वाली एनसीईआरटी लेनी है, मैं आपको तभी के तभी बता दूंगा। ठीक है, ओके बेटा, अब देखिए बच्चों इसका मान कैसे ज्ञात करेंगे। तो सबसे पहले इसको थीटा के बराबर मान लिया। अब यहां से बेटा कॉस थीटा बराबर होगा माइनस वर्गमूल तीन बटे दो के। ये हम बेट, ये बेटा हमारा कॉस थीटा हो जाएगा, ठीक है। अब आपको देखना है कि थीटा के किस मान पर माइनस वर्गमूल तीन बटे दो होता है। तो यहां से बेटा आप लिख सकते हो कॉस थीटा बराबर माइनस वर्गमूल तीन बटे दो कहां पर होता है बेटा, कॉस पाई बाई सिक्स पर, ठीक है। अब इसको हम लिख सकते हैं cos of pi minus pi by six, क्योंकि cos pi minus theta minus cos theta होता है, इसलिए तो ये बराबर हो गया कॉस थीटा। तो यहां से बेटा थीटा बराबर आ जाएगा pi minus pi by six यानी five pi by six. So cos inverse minus वर्गमूल तीन बटे दो का मान फाइव पाई बाई सिक्स होगा। क्लियर? ऐसे बेटा आपको मान ज्ञात करने हैं, ठीक है। चलिए एक मैं आपको दे रहा हूं, बताओ इसका मान क्या होगा। कॉस इनवर्स ऑफ माइनस एक बटे दो, बताइए बेटा इसका मान क्या होगा। ऐसे मान ज्ञात करना है। बताइए कॉस इनवर्स ऑफ माइनस एक बटे दो का मान क्या होगा, बताइए जरा मुझे। बता बेटा बताओ कॉस इनवर्स ऑफ माइनस एक बटे दो का मान क्या होगा, बताइए इसका मान क्या होगा। समझ में आ गया ना ये वाला क्वेश्चन? पहले तो ये बताओ कि ये वाला क्वेश्चन समझ में आया नहीं आया, बताइए बेटा। ये वाला क्वेश्चन समझ में आ गया सभी को? देन उसके बाद आप मुझे कॉस इनवर्स ऑफ माइनस एक बटे दो का मान बताइए। देखिए कुछ बच्चे यहां पर आंसर दे रहे हैं, ऐप के बच्चे आंसर दे रहे हैं, अब वो सही है या गलत वो भी आपको मैं थोड़ी देर में बताऊंगा, बट एटलीस्ट आंसर तो दे रहे हैं, ये बहुत बड़ी बात है बेटा। काफी बच्चे तो होते हैं जो कि आंसर ही नहीं देते हैं, मूक बनकर क्लास में बैठे रहते हैं। ओके शिवम बेटा, शिवम ठीक है। तो एड्स में बच्चों को दिक्कत होती है, ठीक है, उस समस्या को दूर कर देंगे बेटा, डोंट वरी। बच्चे आंसर बताइए। आयुष गौतम मुझे एक बात बताओ कि कॉस पाई बाई टू का मान माइनस एक बटे दो होता है क्या? आप खुद से सोच सकते हो यार, क्या कॉस पाई बाई टू का मान माइनस एक बटे दो होता है क्या? खुद से सोचिए। देखो आप आंसर देते हो, कोई भी आंसर देते हो, आप पहले खुद से सोचा करो कि जो आप आंसर दे रहे हो वो सही है या नहीं।
ठीक है शिवम बेटा, ठीक है। ओके विशाल बेटा, गुड इवनिंग बेटा, गुड इवनिंग। चलिए अब देखो इसका आंसर क्या होगा, तो कैसे करेंगे भाई? सबसे पहले मानेंगे बेटा कॉस इनवर्स ऑफ माइनस एक बटे दो बराबर थीटा है, तो कॉस थीटा बराबर माइनस एक बटे दो हो जाएगा। अभी हो जाएगा minus cos pi by three, इसको आप लोगों के cos of pi minus pi by three, तो थीटा बराबर आ गया टू पाई बाई थ्री के। कितना आसान था, देख लो बेटा कितना आसान था, टू पाई बाई थ्री इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब इसके बाद चलते हैं हम अगले प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन पर। अब अगला है बेटा हमारा tan x, sorry tan x तो त्रिकोणमितीय फलन है, इस प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन है अगला टेन इनवर्स एक्स। ठीक है, अब टेन इनवर्स एक्स का प्रांत परिसर आलेख समझने से पहले आपको टेन एक्स का आलेख पता होना चाहिए। तो बेटा टेन एक्स का आलेख होता है इस प्रकार का। ठीक है, टेन एक्स का आलेख बच्चों इस तरीके का होता है। ओके, अब टेन एक्स होता क्या है? तो बेटा टेन एक्स बराबर होता है साइन एक्स बटे में कॉस एक्स के। टेन एक्स बेटा साइन एक्स बटे कॉस एक्स होता है। ठीक है, अब यहां पर cos x not equal to zero होता है। ठीक है, मतलब एक्स नॉट इक्वल टू होता है two n plus one pi by two के। ठीक है, एक्स बेटा नॉट इक्वल टू होता है two n plus one pi by two के। ओके बेटा, cos x not equal to zero, x not equal to two n plus one pi by two होता है। मतलब पाई बाई टू के विषम गुणजों पर टेन एक्स परिभाषित नहीं होता है। ओके क्लियर, तो वो आप ग्राफ से भी यहाँ पर देख सकते हो। तो उसके बाद बेटा टेन एक्स का ग्राफ इस प्रकार का होता है, आप लोगों ने ग्यारहवीं क्लास में पढ़ा होगा। ठीक है, अब देखिए इस ध्यान से ग्राफ को, ये वाला ग्राफ भी बेटा एक एक की आच्छादक नहीं है, क्योंकि देखो जो मान यहां पर है, ठीक है, वही सेम मान बेटा यहां पर भी है, तो इसलिए ये एक एक की आच्छादक नहीं है। तो नहीं है तो इसको बनाना पड़ेगा। कैसे बनाएंगे? इसके लिए हम इसके प्रांत को प्रतिबंधित कर देंगे। तो इसके प्रांत को बेटा हम प्रतिबंधित करते हैं माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू में, क्योंकि इसमें ये एक एक की आच्छादक नहीं है। इसके अलावा और भी शाखाएं आप देख सकते हो, जैसे माइनस पाई बाई टू से minus three pi by two बनती है, पाई बाई टू से थ्री पाई बाई टू बनती है। बट इन सभी शाखाओं में जो माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू वाली शाखा होती है ना, वही बेटा हमारी मुख्य मान शाखा होती है। ठीक है, तो टेन इनवर्स एक्स की, सॉरी टेन एक्स की मुख्य शाखा हो जाएगी, मुख्य शाखा हो जाएगी बेटा माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, और इसमें टेन एक्स माइनस अनंत से अनंत के बीच होता है। ठीक है, सो टेन इनवर्स एक्स की मुख्य मान शाखा होगी माइनस अनंत से अनंत से लेकर के से लेकर के माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू। ठीक है, ये होती है बेटा टेन इनवर्स एक्स की मुख्य मान शाखा। ओके, ये बच्चों टेन इनवर्स एक्स की मुख्य मान शाखा होती है। अब इसका आलेख कैसे बनाते हैं, तो इसका आलेख बनाने के लिए माना टेन इनवर्स एक्स बराबर है वाई के। ठीक है, टेन इनवर्स एक्स बराबर वाई है, सो एक्स बराबर हो जाएगा टेन, सॉरी टेन एक्स का, हम्म हमें क्या बनाना है, टेन इनवर्स एक्स का ग्राफ बनाना है, तो टेन इनवर्स एक्स बराबर वाई, सो एक्स बराबर हो जाएगा टेन वाई। तो इस तरीके से फिर हम ग्राफ बना सकते हैं। ठीक है, तो टेन इनवर्स एक्स का ग्राफ बनता है बेटा इस प्रकार का। ओके, अब इसमें बेटा जो ये है, हाँ बेटा कॉस पाई बाई टू का मान जीरो होता है, इसी वजह से तो पाई बाई टू के विषम गुणजों पर यह परिभाषित नहीं होता। ठीक है, क्लियर। तो यहाँ पर देखो इसका आलेख ही होता है। अब इसमें देखो बेटा ये जो आलेख है ना, जो कि गहरे कलर से बनाया गया है, जिसको मैं अभी गहरा कर रहा हूं, ये है इसका मुख्य ग्राफ टेन इनवर्स एक्स का, यही है माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू। तो ये होता है बेटा टेन इनवर्स एक्स का ग्राफ। ठीक है, और इसके प्रांत और परिसर की बात करें तो टेन इनवर्स एक्स का प्रांत होता है माइनस अनंत से अनंत, और इसका परिसर होता है माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू। ध्यान रहे यहां पर माइनस पाई बाई टू और पाई बाई टू पर खुला अंतराल होता है। ठीक है बेटा, कैसा अंतराल होता है, खुला अंतराल। ठीक है, ओके बेटा, यहां पर खुला अंतराल होता है। क्लियर? ठीक है, चलिए अब इसके बाद यहां पर क्वेश्चन देखते हैं। तो क्वेश्चन कैसे आते हैं वो मैं आपको बताता हूं। जैसे कि आपसे कहेगा कि बताओ टेन इनवर्स एक का मुख्य मान ज्ञात कीजिए।
तो सेम उसी तरीके के क्वेश्चन होते हैं बेटा, जैसे हमने अभी करे थे ना, सेम वैसे ही आपको करना है। क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पर आपको मानना है, माना टेन इनवर्स एक बराबर है थीटा के, सो टेन थीटा बराबर हो जाएगा एक के, यहाँ पर ये हो जाएगा बराबर टेन पाई बाई फोर के, तो थीटा बराबर आ जाएगा पाई बाई फोर। क्या आएगा बेटा, थीटा बराबर पाई बाई फोर आ जाएगा। ठीक है, थीटा बराबर आ जाएगा बेटा पाई बाई फोर के। इस तरीके से आपको ये प्रश्न हल करने होते हैं। ओके, ठीक है, चलिए इसके बाद अगले त्रिकोणमितीय फलन के, प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन के बारे में बात करते हैं। तो अब बात करते हैं कॉट इनवर्स एक्स के बारे में। तो देखो बेटा कॉट एक्स का आलेख कैसा बनता है, कॉट एक्स का आलेख होता है ये, ये भी बेटा एक की वह आच्छादक नहीं है अपने संपूर्ण प्रांत में। तो इसके लिए फिर हम इसको भी छोटे छोटे हिस्सों में तोड़ेंगे और वो हिस्सा लेंगे बेटा हम जीरो से पाई वाला, क्योंकि देखो इसमें ये एक की वह आच्छादक है इस वाले हिस्से में, इस वाले हिस्से में बेटा ये एक की वह आच्छादक है। ठीक है, तो इस वाले हिस्से को हम यहां पर ले लेंगे जीरो से पाई वाले हिस्से को। ठीक है, तो कॉस इनवर्स एक्स का आलेख कैसा बनेगा बेटा, यहां पर देखो हमने क्या लिया, हमने टेन कॉट एक्स का, कॉट एक्स का बेटा हमने हिस्सा लिया जीरो से पाई वाला, जीरो और पाई शामिल नहीं है। देखो कॉट एक्स होता क्या है, कॉट एक्स होता है बेटा कॉस एक्स बटे साइन एक्स। तो इसका मतलब कॉट एक्स वहां परिभाषित नहीं होता जहां पर साइन एक्स जीरो के बराबर हो। तो इसका मतलब एक्स का मान एन पाई के बराबर नहीं होना चाहिए, एक्स नॉट इक्वल टू हो जाएगा एन पाई। ठीक है, चलिए अब यहां पर आ जाओ। तो बेटा कॉट एक्स जो है ना, कॉट एक्स का ये क्या हो गया, जीरो से पाई, जीरो से पाई, और इसमें परिसर होता है माइनस अनंत से अनंत। तो कॉट इनवर्स एक्स की शाखा हो जाएगी माइनस अनंत से अनंत से जीरो से पाई। ये होगी बेटा कॉट इनवर्स एक्स की मुख्य मान शाखा। ये बेटा कॉट इनवर्स एक्स की मुख्य मान शाखा हो जाएगी। नहीं बेटा, सॉरी बेटा रिंकू, आप नहीं कर सकते, क्योंकि जेई के लिए बेटा 75% होने चाहिए। जेई के लिए बेटा 75% होने चाहिए।
ठीक है, ओके बेटा। चलिए बच्चों आगे चलें, अब आगे चलें बेटा। अब तो ये हो गया कॉट इनवर्स एक्स के मुख्य मान का। अब देखो कॉट इनवर्स एक्स का आलेख कैसा बनता है। कॉट इनवर्स एक्स का बेटा आलेख कैसा बनता है, तो देखिए बेटा हमें बनाना कॉट इनवर्स एक्स का आलेख। तो y बराबर में कॉट इनवर्स एक्स, y बराबर कॉट इनवर्स एक्स, यहां पर बेटा x बराबर हो जाएगा कॉट y के। अब इसके आधार पर बच्चों हम ग्राफ बनाएंगे, ठीक है। तो देखो कॉट इनवर्स एक्स का ग्राफ कैसा बनता है, ऐसा ग्राफ बनता है, ठीक है। अब इसमें बेटा जो ये वाला ग्राफ है ना, यही है कॉट इनवर्स एक्स का मुख्य ग्राफ, ठीक है। ये होता है बेटा कॉट इनवर्स एक्स का आलेख, ओके। वहीं हम इसके प्रांत परिसर की बात करें तो कॉट इनवर्स एक्स का प्रांत होता है माइनस अनंत से अनंत, और इसका बेटा परिसर होता है जीरो से पाई, ठीक है। तो ये बेटा कॉट इनवर्स एक्स का प्रांत परिसर और आलेख होता है। क्लियर? चलिए चलिए बच्चों अब आज की क्लास को हम यहीं पे स्टॉप करते हैं, है ना। देखो इस तरीके से हमने आज की क्लास में कॉट सबसे पहले कॉस इनवर्स, फिर टेन इनवर्स, फिर कॉट इनवर्स के प्रांत परिसर व आलेख डिस्कस किए, ठीक है। अब दो और हमारे प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन बच गए हैं, sec inverse x and cosec inverse x, उनके प्रांत परिसर आलेख हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलिए अब समय हो गया आपकी आज के क्विज का, तो सही बच्चे तैयार हो जाइए क्विज के लिए। आपके सामने बेटा आ रहा है आज के क्विज का पहला प्रश्न, जो कि बेटा ये है। आप बताइए टेन इनवर्स एक्स का परिसर क्या है। चार ऑप्शन आपको बेटा दिए गए, बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। टेन इनवर्स एक्स का बेटा परिसर क्या है, बताओ बच्चों बताओ। टेन इनवर्स एक्स का बेटा परिसर क्या है। अगले क्वेश्चन का आंसर बताओ, कॉस इनवर्स एक्स का परिसर है, बताइए कॉस इनवर्स एक्स का परिसर क्या है, इसका आंसर बताइए बेटा।
कॉस इनवर्स एक्स का बच्चों परिसर क्या है? चलिए बेटा आपका समय होता है यहाँ पर समाप्त। तो देखो टेन इनवर्स एक्स का परिसर होता है माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, तो इसका आंसर हो जाएगा D option. And cos inverse x का परिसर होता है जीरो से पाई, जीरो और पाई शामिल होता है, तो इसका आंसर भी डी ऑप्शन हो जाएगा। ठीक है, तो ये थे बच्चों आपकी आज के दोनों क्विज के आंसर। तो इस तरीके से बेटा आज की क्लास में मैंने आपको सबसे पहले कॉस इनवर्स एक्स के प्रांत परिसर आलेख के बारे में बताया, फिर हमने टेन इनवर्स एक्स का प्रांत परिसर आलेख देखा, इसके बाद हमने कॉट इनवर्स एक्स के प्रांत परिसर व आलेख के बारे में बात की। सबसे पहले हम साइन इनवर्स एक्स की बात करें तो बेटा साइन इनवर्स एक्स का आलेख बताने से पहले मैंने आपको साइन एक्स का आलेख बताया था। अच्छा, यहाँ पर मैंने आपको एक चीज़ बताई कि किसी फलन के प्रतिलोम का तभी अस्तित्व होता है जब वह एक एक आच्छादक हो, और हम जानते हैं कि प्रत्येक त्रिकोणमितीय फलन अपने प्रांत में एक एक आच्छादक नहीं होता क्योंकि वे आवर्ती फलन होते हैं। जैसे साइन एक्स की हम बात करें तो ये बेटा आवर्ती फलन है, प्रत्येक टू पाई अंतराल के बाद ये अपने मान को दोहराता है। तो ये कैसे एक एक की आच्छादक हो सकता है? तो इसको एक एक की आच्छादक बनाने के लिए हमने इसे छोटी छोटी शाखाओं में विभाजित किया, जिसमें से बेटा यहाँ पर एक शाखा थी माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, इसको हमने बोला बेटा मुख्य मान शाखा। ठीक है, देन इसके बाद में हमने साइन इनवर्स एक्स का ग्राफ बनाया। अब साइन इनवर्स एक्स का ग्राफ कैसे बनाया? सबसे पहले मैंने साइन इनवर्स एक्स को y के बराबर माना, यहां से x बराबर हो गया साइन y के। देन इसकी सहायता से बेटा हमने आलेख बनाया। अब देखो इसमें और इसमें फर्क क्या है। फर्क केवल इस बात का है कि मैंने y की जगह x, x की जगह पर y ले दिया। तो यहाँ पर x की जगह पर y, y की जगह पर x ले देंगे तो हमारे पास साइन इनवर्स x का आलेख ये हो जाएगा। ठीक है, बट इस आलेख में जो बेटा ये वाला आलेख है ना, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के बीच वाला, ये है साइन इनवर्स एक्स का मुख्य आलेख, क्योंकि इस शाखा को बेटा हम मुख्य मान शाखा बोलते हैं। शाखाएं तो काफी सारी हैं जिनमें साइन एक्स एक एक ही वह आच्छादक है, बट इन सभी शाखाओं में ये वाली जो शाखा है ना माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू वाली, इसको हम लोग बुलाते हैं मुख्य मान शाखा। किसकी? साइन इनवर्स एक्स की। तो ये होती है मुख्य मान शाखा। ठीक है, इसके अकॉर्डिंग साइन इनवर्स एक्स का प्रांत ये तो होता है बेटा माइनस एक से एक और परिसर होता है माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, ठीक है। और आलेख तो मैं आपको बता ही चुका हूं, आलेख इस प्रकार का होता है। ओके बेटा, <coughs> हम्म, ये होता है साइन इनवर्स एक्स का आलेख। क्लियर? अच्छा, इसके बाद बेटा हमने कॉस इनवर्स एक्स के बारे में बात की। अब देखो कॉस इनवर्स एक्स का आलेख बताने से पहले मैंने आपको कॉस एक्स के बारे में बताया। तो कॉस एक्स का आलेख बेटा इस प्रकार का होता है। ये भी बच्चों एक आवर्ती फलन है, ये भी टू पाई अंतराल के बाद अपने मान को दोहराती है। भाई देखो जीरो पर मान एक था, इसके बाद टू पाई पर मान भी एक है, फिर फोर पाई पर मान एक है, तो प्रत्येक टू पाई अंतराल के बाद ये अपने मान को दोहराती है। तो इसलिए बेटा ये भी अपने प्रांत में एक एक आच्छादक नहीं है। तो इसको एक एक आच्छादक बनाने के लिए हमने इसे भी छोटी छोटी शाखाओं में विभाजित किया, जिसमें ये वाली जो शाखा थी जीरो से पाई वाली, इसको हमने बोला मुख्य मान शाखा, ठीक है ना। अब इसका आलेख बनाया हमने, तो भाई y बराबर कॉस इनवर्स एक्स का आलेख बनाया, तो यहाँ से बेटा x बराबर हो गया कॉस y, इसका आलेख बनाया। तो इनमें देखो फर्क क्या है, केवल x और y का, x की जगह y है, y की जगह पर x है, ठीक है। तो इसका आलेख बना बेटा इस प्रकार का, ये बेटा आलेख बन गया कॉस इनवर्स एक्स का, ठीक है। अब यहां पर बेटा ये जो जीरो से पाई वाला आलेख है ना, ये वाला, ये जो जीरो से पाई वाला है, ये बेटा मुख्य मान शाखा, कॉस इनवर्स एक्स की बेटा ये मुख्य मान शाखा है, ठीक है। तो कॉस इनवर्स एक्स का प्रांत होता है माइनस एक से एक, और बेटा इसका परिसर होता है, इसका परिसर होता है बेटा जीरो से पाई, ठीक है। इसके बाद बेटा हमने बात की टेन इनवर्स एक्स के बारे में। अब यहां पर भी बेटा सबसे पहले हमने टेन एक्स का आलेख देखा, तो भाई टेन एक्स का आलेख होता है इस प्रकार का। बेटा मैंने आपको बताया कि टेन एक्स बराबर होता है साइन एक्स बटे में कॉस एक्स के। ग्यारहवीं क्लास में पढ़ के आ चुके थे cos x not equal to zero होगा, so x not equal to two n plus one pi by two हो जाएगा। मतलब टेन एक्स का जो प्रांत होता है वो r minus two n plus one pi by two होता है। यदि किसी बच्चे ने ग्यारहवीं क्लास में इसका रीजन नहीं समझा था तो इसका रीजन यही है कि पाई बाई टू के विषम गुणजों पर टेन एक्स अपरिभाषित होता है, परिभाषित नहीं होता, क्योंकि वहां पर कॉस एक्स जीरो के बराबर होता है। इसी वजह से हम प्रांत ये लेते हैं। और टेन एक्स का परिसर होता है कंप्लीट आर, यानी माइनस अनंत से अनंत। ठीक है, अब टेन एक्स के ग्राफ को बेटा ध्यान से देखिए तो ये भी प्रत्येक पाई अंतराल के बाद अपने मान को दोहराता है। तो इसका जो आवर्तकाल होता है वो बेटा पाई होता है। प्रत्येक पाई अंतराल के बाद ये अपने मान को दोहराता है। ठीक है बेटा, तो इसका मतलब ये भी अपने प्रांत में एक ही आच्छादक नहीं है, तो इसको भी एक ही आच्छादक बनाने के लिए हमने छोटी छोटी शाखाओं में विभाजित किया, और वो शाखा थी माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू वाली। इसमें बेटा ये एक ही की आच्छादक है। ठीक है, देन इसके बाद हमने टेन इनवर्स एक्स का आलेख बनाया। अब देखो टेन इनवर्स एक्स का आलेख कैसे बनाया, तो टेन इनवर्स एक्स बराबर वाई माना, यहां से एक्स बराबर हो गया टेन वाई के। तो इन दोनों में फर्क किस बात का है, सिर्फ इस चीज का कि एक्स की जगह वाई है, वाई की जगह एक्स है। ठीक है, तो टेन इनवर्स एक्स का आलेख बन गया बेटा इस प्रकार का। अब इसमें जो ये वाला आलेख था ये था टेन इनवर्स एक्स का मुख्य आलेख, ये था बेटा टेन इनवर्स एक्स का मुख्य आलेख जो मैं अभी डार्क कर रहा हूं। ये था बेटा टेन इनवर्स एक्स का मुख्य आलेख। ठीक है, अब यहां से हम देख सकते हैं कि टेन इनवर्स एक्स का प्रांत, टेन इनवर्स एक्स का प्रांत होता है बेटा माइनस अनंत से अनंत, और बेटा इसका परिसर होता है माइनस पाई बाई टू से pi by two, minus pi by two और पाई बाई टू पर बेटा खुला अंतराल होता है। ठीक है सर, सर ट्वेल्थ की कौन सी बुक खरीदें यूपी बोर्ड की? तो बेटा यूपी बोर्ड की खुद की बुक चलती है, उस बुक को ले लीजिए, नई बुक को लीजिएगा, क्योंकि देखो आपको मैं एक राज की बात बताऊं बेटा, तो इस साल एनसीईआरटी ने, एनसीईआरटी बुक का आपने नाम सुना होगा ना, तो एनसीईआरटी ने इस साल अपनी बुक्स में कुछ चेंजेस किए हैं। अब सभी बोर्ड एनसीईआरटी बुक को फॉलो करते हैं, तो हो सकता है कि इस साल आपके बोर्ड की बुक भी चेंज हो। तो मैं ये कहूँगा कि अभी थोड़ा सा टाइम ले लो, एक महीने का समय और ले लीजिए, उसके बाद आप बुक ले लीजिएगा। तब तक मैं जो पढ़ा रहा हूँ उसको अच्छे से पढ़ते चलो, ठीक है। ओके बेटा। अनन्या सिंह, आप समस्तीपुर से हो? समस्तीपुर से हो बेटा, बिहार। मैं भी कुछ दिन पहले बेटा आया था समस्तीपुर में। आपके वहां से क्लास टेंथ के टॉपर भी लिख लेना बेटा। आपके पास एनसीईआरटी बुक है, ओके, कोई बात नहीं बेटा, हंड्रेड परसेंट क्लियर है। चलिए, तो ये हो गया बेटा आपका टेन वर्सेस का आलेख, प्रांत और परिसर। ओके, इसके बाद बेटा हमने बात की कॉट इनवर्स एक्स के बारे में। अब यहाँ पर सबसे पहले मैंने कॉट एक्स का आलेख आपको बताया, तो कॉट एक्स का आलेख होता है बेटा इस प्रकार का। देखिए कॉट एक्स क्या होता है, कॉट एक्स बराबर होता है कॉस एक्स बटे साइन एक्स के। ग्यारहवीं क्लास में आपने पढ़ा था कि भाई sine x not equal to zero होना चाहिए, मतलब एक्स नॉट इक्वल टू होना चाहिए एन पाई के, जहां एन बिलोंग्स टू है जेड। तो कॉट एक्स का प्रांत होता है आर माइनस एन पाई, जहां एन बिलोंग्स टू जेड। आपने बेटा ग्यारहवीं क्लास में पढ़ा होगा कॉट एक्स का प्रांत आर माइनस एन पाई होता है। वहाँ पर कुछ टीचर बता देते हैं कि आर माइनस एन पाई क्यों हो रहा है, कुछ नहीं बताते हैं। तो मैंने आपको बता दिया कि आर माइनस एन पाई क्यों है, क्योंकि एन पाई पर साइन एक्स जीरो के बराबर होता है, वहाँ पर कॉट एक्स परिभाषित नहीं होता, ठीक है। अच्छा, इसका परिसर क्या होता है, तो कॉट एक्स का बेटा परिसर होता है माइनस अनंत से अनंत, कंप्लीट आर होता है, ठीक है। अब इसके आलेख को भी बेटा ध्यान से देखिए, तो ये भी प्रत्येक पाई अंतराल के बाद अपने मान को दोहराता है, तो इसका भी आवर्तकाल पाई होता है, ठीक है। इसलिए ये अपने प्रांत में एक एक ही आच्छादक नहीं है। तो इसको एक एक ही आच्छादक बनाने के लिए हमने इसके प्रांत को छोटे छोटे हिस्सों में बांटा, तोड़ा, तो एक हिस्सा आता है ये जीरो से पाई वाला, इसमें ये एक एक ही आच्छादक दोनों है, ठीक है। तो हमने बेटा यही मुख्य मान शाखा ले ली। देन इसके बाद हमने कॉट इनवर्स एक्स का आलेख बनाया। कैसे भाई, कॉट इनवर्स एक्स को मैंने वाई के बराबर में मान लिया, देन इसके बाद यहाँ से एक्स बराबर हो गया कॉट वाई, देन मैंने आलेख बना दिया कॉट इनवर्स एक्स का, ठीक है। फर्क क्या दोनों में, केवल एक्स और वाई का। तो कॉट इनवर्स एक्स का आलेख बनता है बेटा इस प्रकार का, ठीक है। अब इसमें बच्चों जो ये वाला आलेख है ना, ये वाला जो कि अभी मैं डार्क कर रहा हूं, ये बेटा मुख्य मान शाखा वाला आलेख।
ठीक है, ये बेटा मुख्य मान शाखा वाला आलेख है, ये वाला। ठीक है, अच्छा अब कॉट इनवर्स एक्स का प्रांत होता है बेटा, कॉट इनवर्स एक्स का प्रांत ये होता है बेटा माइनस अनंत से अनंत, और इसका परिसर होता है जीरो से पाई। ठीक है, तो यहाँ तक बच्चों हमने पिछली क्लास तक बात कर ली थी। ठीक है, पहले कोरोना वायरस से थर्टी परसेंट ऑफ था, बट अब हंड्रेड परसेंट हो गया है। हाँ शिवम बेटा, बट एनसीईआरटी ने बेटा इस साल अपनी बुक्स ही चेंज किए हैं, उनमें से कुछ कुछ टॉपिक हटा दिए हैं, तो यदि आपकी बोर्ड भी उन टॉपिक्स को हटाता है तो हटा सकता है। ठीक है, बोर्ड पर डिपेंड है बेटा ये कि वो पुरानी एनसीईआरटी को फॉलो करता है या नई वाली को। ठीक है, तो इसलिए अभी थोड़ा सा वेट कर लो, तब तक Deepak Sir के साथ पढ़ाई करो। जैसे आपके बोर्ड की तरफ से कोई इन्फॉर्मेशन आ जाएगी या बोर्ड की ऑफिशियल किताब आ जाएगी, देन आपको बता दिया जाएगा। ठीक है, चलिए, तो यहाँ तक किसी बच्चे को दिक्कत बताइए मुझे, यहाँ तक किसी भी बच्चे को दिक्कत है क्या? देखो बेटा दिक्कत है तो अभी दूर कर लो, बाद में दिक्कत नहीं होनी चाहिए। हाँ नन्हा बेटा मैं आपको जानता हूँ, आपने बेटा ग्यारहवीं क्लास में मुझसे पढ़ाई करी है और अभी भी आप वहीं पर पढ़ाई कर रहे हो, I know very well, good. बस पूरे साल बेटा कंटिन्यूस रहना, अभी से पढ़ाई स्टार्ट कर दो, डेली पढ़ाई करो, आप बेटा बिल्कुल हंड्रेड परसेंट अगले साल मेरिट में आओगे। बस स्टार्टिंग से ही मेहनत करनी है आपको, पढ़ाई पर फोकस करना है। ठीक है, हाँ बेटा हाँ। चलिए अब इसके बाद बात करते हैं हम सेक इनवर्स एक्स के बारे में। देखो दो प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन बन गए, बच गए थे, उनके बारे में और हम बात करते हैं सेक इनवर्स एक्स। अब सेक इनवर्स एक्स का प्रांत परिसर आलेख क्या होता है, ये बात जानने से पहले हम सेक एक्स का आलेख देखते हैं। तो बेटा सेक एक्स का आलेख होता है इस प्रकार का। देखिए बच्चों सेक एक्स होता क्या है, सेक एक्स बराबर होता है वन अपॉन कॉस एक्स के। अब अगेन सेक एक्स के परिभाषित होने के लिए cos x not equal to zero होना चाहिए, मतलब एक्स नॉट इक्वल टू होना चाहिए two n plus one pi by two के। पाई बाई टू के विषम गुणजों पर सेक एक्स बेटा परिभाषित नहीं होता। ठीक है, अच्छा तो इसका मतलब सेक एक्स का प्रांत हो जाएगा r minus two n plus one pi by two, जहाँ पर एन बिलोंग कर रहा है जेड में, ठीक है। और सेक एक्स का परिसर होता है माइनस अनंत से माइनस एक यूनियन एक से अनंत, या इसको हम दूसरे रूप में ऐसे भी लिख सकते हैं आर माइनस माइनस एक से एक। ये होता है बेटा सेक एक्स का परिसर। प्रांत होता है r minus two n plus one pi by two, जहाँ एन बिलोंग्स टू जेड। परिसर होता है माइनस अनंत से माइनस एक यूनियन एक से अनंत, या r minus minus one and one, minus one and one पर यहाँ पर बेटा खुला अंतराल होगा। क्लियर? ये होता है sec inverse x, sec x का प्रांत और परिसर, ठीक है। अब बेटा सेक एक्स के ग्राफ को ध्यान से देखिए तो आप पाओगे कि ये भी एक निश्चित अंतराल के बाद अपने मान को दोहराता है। देखिए भाई, ये मान यहाँ पर जीरो है, अब इसके बाद जीरो कब है? टू पाई पर। तो इसका मतलब ये भी प्रत्येक टू पाई अंतराल के बाद अपने मान को दोहराता है, तो इसका आवर्तकाल भी बेटा टू पाई है। देखो साइन और कॉस का आवर्तकाल टू पाई था, फिर टेन और कॉट का हुआ पाई, अब सेक एक्स का आवर्तकाल है टू पाई, ठीक है। सेक एक्स का बेटा आवर्तकाल टू पाई होता है, ये प्रत्येक टू पाई अंतराल के बाद अपने मान को दोहराता है। अब दोहराता है तो फिर ये कैसे एक ही आच्छादक हुआ? ये तो एक ही आच्छादक नहीं होगा भाई, बिल्कुल सही बात है। आप यदि एक्स अक्ष के समांतर रेखा खींचोगे तो देखो एक से ज्यादा बिंदुओं पर रेखा काट रही है, तो ये एक ही आच्छादक तो नहीं है। अब नहीं है तो भाई बनाएंगे, भाई प्रतिलोम तो ज्ञात करना है सेक एक्स का, सेक इनवर्स एक्स तो निकालना है, ठीक है, चाहे इसके लिए कुछ भी करो। तो कुछ भी क्या करेंगे, यहां पर हम इसके प्रांत को प्रतिबंधित कर देंगे और इसका प्रांत ले लूंगा बेटा मैं अब जीरो से पाई, ये बेटा मैं ले लूंगा। अब इसमें देखिए बेटा सेक एक्स आपका एकैकी भी है और आच्छादक भी है। किसमें? जीरो से पाई में, जीरो से पाई में सेक एक्स एकैकी भी है और बेटा आच्छादक भी है, ठीक है, जीरो से पाई में। अच्छा, इसमें बेटा पाई बाई टू शामिल नहीं होगा, ये बात ध्यान रखना। इसमें बच्चों पाई बाई टू शामिल नहीं होगा। ओके बेटा, चलिए इस वाली शाखा में देखिए, इस वाली शाखा की मैं बात कर रहा हूं।
इसमें बेटा सेक एक्स एक एक तथा आच्छादक है, ठीक है। अब हम बनाते हैं सेक इनवर्स एक्स का आलेख। कैसे बनाएंगे भाई, हमें सेक इनवर्स एक्स का आलेख बनाना है तो मैं इसको y के बराबर मान लेता हूं, तो यहाँ से x बराबर हो जाएगा सेक y के। तो फ़र्क क्या है, फ़र्क ये कि x अक्ष की जगह y अक्ष हो जाएगी, y अक्ष की जगह पर x अक्ष हो जाएगी। तो कुल मिलाकर के बेटा सेक इनवर्स एक्स का जो आलेख बनेगा ना वो कुछ इस प्रकार का हो जाएगा। ये होगा बेटा सेक इनवर्स एक्स का आलेख, ठीक है। कैसे बनाया, जैसे कि देखो हम लोग जानते हैं कि सेक जीरो डिग्री, सेक जीरो बराबर, सेक जीरो डिग्री रेडियन लगाते हैं, सेक जीरो बराबर क्या होता है एक, तो सेक इनवर्स एक बराबर हो जाएगा जीरो के। सेक पाई बाई सिक्स बराबर होता है दो बटे वर्गमूल तीन के, तो सेक इनवर्स दो बटे वर्गमूल तीन बराबर हो जाएगा पाई बाई सिक्स के। सेक पाई बाई फोर बराबर होता है रूट टू के, so sec inverse root two बराबर हो जाएगा पाई बाई फोर के। सेक पाई बाई थ्री बराबर होता है टू के, सो सेक इनवर्स टू बराबर हो जाएगा पाई बाई थ्री के। ऐसे ही सेक पाई बाई टू ये बेटा अपरिभाषित होता है। क्लियर? ऐसे ऋणात्मक में लेना चाहो तो ऋणात्मक में भी आप ले सकते हो। ओके, तो इनके आधार पर बेटा हमने आलेख बनाया, तो सेक इनवर्स एक्स का आलेख होता है बेटा इस प्रकार का, ये होता है सेक इनवर्स एक्स का आलेख, ठीक है। अब इसमें बेटा जो ये वाला आलेख है ना, ये वाला जो भी मैं डार्क कर रहा हूं, ये बेटा सेक इनवर्स एक्स का मुख्य आलेख, और इस शाखा को हम लोग बुलाते हैं मुख्य मान शाखा। ये वाली जो शाखा है बेटा ये होती है सेक इनवर्स एक्स की मुख्य मान शाखा, ये होती है बेटा मुख्य मान शाखा। क्लियर? तो यहां से हम कह सकते हैं कि सेक इनवर्स एक्स का प्रांत। देखिए बेटा सेक इनवर्स एक्स का प्रांत क्या होता है, तो प्रांत होता है माइनस अनंत से माइनस एक यूनियन एक से अनंत, या इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो आर माइनस माइनस एक से एक, ठीक है। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज इसका परिसर क्या होता है, तो परिसर क्या है बेटा? वाई अक्ष में कहाँ से कहाँ तक है? ज़ीरो से पाई में, ज़ीरो से पाई में है। बट ध्यान दीजिए बेटा, इस बीच में एक स्थान है जहाँ पर ये टूटा हुआ है ग्राफ, वो है पाई बाई टू। तो यहाँ पर बेटा पाई बाई टू शामिल नहीं है। ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है कि सेक इनवर्स एक्स का परिसर होता है ज़ीरो से pi minus pi by two. ये होता है बेटा सेक इनवर्स एक्स का परिसर। बाकी आलेख, आलेख बेटा ये होता है, ठीक है। तो सेक इनवर्स एक्स का प्रांत होता है माइनस अनंत से माइनस एक यूनियन एक से अनंत, परिसर होता है ज़ीरो से pi minus pi by two and आलेख बेटा ऐसा होता है। ओके, अच्छा, अब देखो यहाँ से क्वेश्चन कैसे आते हैं। तो क्वेश्चन बेटा इसी प्रकार के आते हैं यहाँ से। जैसे मान लो मैंने आपसे पूछ लिया, बताओ सेक इनवर्स ऑफ माइनस दो का मान, मुख्य मान क्या होगा। तो कैसे करोगे, जैसे आपने और क्वेश्चन किए थे वैसे ही कि माना सेक इनवर्स ऑफ माइनस दो बराबर थीटा है, यहाँ पर थीटा जो होगा वो जीरो से pi minus pi by two हो जाएगा। अब यहाँ से सेक थीटा बराबर माइनस दो हो जाएगा, तो सेक थीटा बराबर हो जाएगा माइनस सेक दो कहाँ पर होता है बेटा, पाई बाई थ्री पर, तो हो गया सेक थीटा बराबर sec of pi minus pi by three, क्योंकि sec pi minus theta minus sec theta होता है इसलिए तो थीटा बराबर हो जाएगा टू पाई बाई थ्री के, जो कि बेटा इसके बीच भी आता है। तो इस प्रकार के प्रश्नों को आपको इस तरीके से सॉल्व कर लेना है, ठीक है, क्लियर। एक बार फिर से बता देता हूं। देखो बेटा सेक एक्स का आलेख इस प्रकार का होता है, इसका प्रांत होता है R minus two N plus one pi by two, परिसर होता है माइनस अनंत से माइनस एक यूनियन एक से अनंत। अब यदि आप इस आलेख को ध्यान से देखोगे तो आप पाओगे कि सेक एक्स भी एक आवर्ती फलन है, इसका आवर्तकाल टू पाई होता है। इसका मतलब ये अपने प्रांत में एक एक ही तथा आच्छादक नहीं है। तो इसको एक एक ही आच्छादक बनाने के लिए, ताकि हम इसका प्रतिलोम ज्ञात कर सके, सेक इनवर्स एक्स ज्ञात कर सके, मैंने इसके प्रांत को रेस्ट्रिक्टेड कर दिया, प्रतिबंधित कर दिया। कहाँ से कहाँ तक बेटा, जीरो से पाई में, जिसमें ये एक एक ही भी है और आच्छादक भी है, ठीक है। देन इसके बाद मैंने सेक इनवर्स एक्स का आलेख खींचा, वो ऐसे, ठीक है। तो सेक इनवर्स एक्स का आलेख आया बेटा इस प्रकार का। इसमें बेटा ये जो वाला आलेख है जो मैंने गहरा करके दर्शा रखा, यही है इसका मुख्य आलेख, इसे मुख्य मान शाखा भी कहते हैं। तो यहाँ से सेक इनवर्स एक्स का प्रांत हो जाएगा माइनस अनंत से माइनस एक यूनियन एक से अनंत, जबकि परिसर होगा जीरो से pi minus pi by two. Clear. Question बेटा इस टाइप का आता है। ओके, अब बात करते हैं हम लास्ट प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन पर, और वो है बेटा कॉसेक इनवर्स एक्स।
ठीक है, सॉरी, अब कॉसेक इनवर्स एक्स के बारे में बात करने से पहले हम बात करते हैं कॉसेक एक्स के बारे में। अब बेटा कॉसेक एक्स क्या होता है? ये होता है वन अपॉन में साइन एक्स। अब ग्यारहवीं क्लास में बेटा आपने पढ़ा होगा कि कॉसेक एक्स तभी परिभाषित होगा जब sine x not equal to हो जीरो के। अब साइन एक्स जीरो कहाँ पर होता है? पाई के गुर्जों पर, तो एक्स नॉट इक्वल टू हो जाएगा एन पाई, जहां एन बिलोंग कर रही है जेड में। तो इसका मतलब कॉसेक एक्स का प्रांत होगा आर माइनस एन पाई, जहां एन बिलोंग है जेड में, ठीक है। और बेटा कॉसेक एक्स का परिसर हो जाएगा माइनस अनंत से माइनस एक यूनियन एक से अनंत, या आप इसको आर माइनस माइनस एक से एक भी लिख सकते हो। ये बेटा कॉसेक एक्स का प्रांत और परिसर हो जाएगा, ठीक है। और इसका आलेख होता है बेटा इस प्रकार का, ठीक है। अब इस आलेख को देखकर भी आप पाओगे कि कॉसेक एक्स भी एक आवर्ती फलन है, ये भी एक निश्चित अंतराल के बाद अपने मान को दोहराता है। जैसे देखिए भाई, यहां पर जो मान है बेटा वही मान यहां पर भी है, तो प्रत्येक टू पाई अंतराल के बाद ये अपने मान को दोहराता है। तो इसका भी बेटा आवर्तकाल, इसका भी आवर्तकाल टू पाई होता है। कॉसेक एक्स का आवर्तकाल भी बेटा टू पाई होता है, ये भी टू पाई अंतराल के बाद अपने मान को दोहराता है। क्लियर? अच्छा, अब इस तरीके से तो ये अपने प्रांत में एक ही आच्छादक नहीं हुआ, राइट। तो इसका भी प्रतिलोम ज्ञात करना हमें, तो इसको भी हमें एक एक ही आच्छादक बनाना पड़ेगा, तो हमें इसके प्रांत को यहां पर भी प्रतिबंधित करना पड़ेगा। अब इस केस में करेंगे बेटा हम माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू वाला भाग, इस वाले भाग को बेटा हम प्रतिबंधित कर देंगे, ठीक है। तो यही होगा हमारा मुख्य मान वाला भाग, ओके। अब देखो कॉसेक इनवर्स एक्स का हम ग्राफ कैसे बनाएंगे। सो कॉसेक इनवर्स एक्स, इसको मान लो y के बराबर, तो यहां से x बराबर हो जाएगा कॉसेक y, ठीक है। अब जैसे हम बात करें कॉसेक जीरो की, तो जीरो पर तो बेटा ये परिभाषित ही नहीं है, तो कॉसेक पाई बाई सिक्स की बात करें तो ये बराबर होता है दो के, सो कॉसेक इनवर्स दो बराबर हो जाएगा पाई बाई सिक्स के। जैसे कॉसेक पाई बाई फोर ये बराबर होता है वर्गमूल दो के, सो कॉसेक इनवर्स वर्गमूल दो बराबर हो जाएगा पाई बाई फोर के।
इसी प्रकार कॉसेक पाई बाई थ्री ये बराबर होता है दो बटे वर्गमूल तीन के, सो कॉसेक इनवर्स दो बटे वर्गमूल तीन बराबर हो जाएगा पाई बाई थ्री के। जैसे कॉसेक पाई बाई टू ये बराबर होता है एक के, सो कॉसेक इनवर्स एक बराबर हो जाएगा पाई बाई टू। ठीक है, तो ये चीज़ें बेटा आपको ध्यान में रखनी है। इनके आधार पर बेटा हम कॉसेक कॉसेक इनवर्स एक्स का आलेख बनाएंगे। तो देखो क्या होगा, देखो इसमें और इसमें फ़र्क क्या है, केवल एक्स वाई का फ़र्क है। तो एक्स अक्ष की जगह वाई अक्ष हो जाएगी, वाई अक्ष की जगह पर एक्स अक्ष हो जाएगी। तो बेटा इसका आलेख बन जाएगा इस प्रकार का। क्या किया हमने, बस इसको ऐसे ले दिया, इसको बेटा ऐसे घुमा दिया, ये काम किया है बस। ठीक है, तो हमारे पास कॉसेक इनवर्स एक्स का आलेख ये आ जाएगा। ओके, अब इस आलेख में बेटा देखिए, ये जो भाग है ये है कॉसेक इनवर्स एक्स का मुख्य ग्राफ, या जिसे हम मुख्य मान शाखा भी बोलते हैं, वो ये है बेटा। माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू वाली। इसमें कॉसेक एक्स एकैकी तथा आच्छादक दोनों है। क्लियर? ओके बेटा, तो यहां से देखिए हमारे पास कॉसेक इनवर्स एक्स की कॉसेक इनवर्स एक्स का प्रांत आ गया माइनस अनंत से माइनस एक यूनियन एक से अनंत, या इसको हम लिख सकते हैं आर माइनस माइनस वन से वन। और इसके परिसर की बात करें तो बेटा इसका परिसर हो जाएगा माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, बट ध्यान दीजिए बेटा इसमें जीरो गायब है तो जीरो शामिल नहीं होगा। ये होता है sec inverse cosec inverse x का परिसर। याद रखना है बेटा, कॉसेक इनवर्स एक्स का परिसर क्या होता है, माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, इसमें बेटा जीरो शामिल नहीं होता। क्लियर? यह कॉसेक इनवर्स एक्स का प्रांत परिसर व आलेख। ठीक है, चलिए अब देखो क्वेश्चन कैसे आते हैं। क्वेश्चन बेटे ऐसे आते हैं कि जैसे मान लो आपसे मैंने पूछ लिया कि बताओ कॉसेक इनवर्स ऑफ माइनस दो का मान क्या होगा, तो सबसे पहले आप इसको थीटा के बराबर मानोगे, जहाँ पर थीटा जो होगा ये आपका माइनस पाई बाई टू से pi by two minus zero के बीच में होगा। ठीक है, तो यहाँ से बेटा कॉसेक थीटा बराबर हो जाएगा माइनस दो के, ये बराबर होगा minus cosec pi by six के, तो ये हो गया कॉसेक थीटा बराबर cosec of minus pi by six, क्योंकि cosec of minus theta minus cosec theta होता है, तो यहाँ से थीटा बराबर आ जाएगा माइनस पाई बाई सिक्स के, जो कि बेटा इसके बीच में भी है। ठीक है, तो ऐसे बेटा आपको मुख्य मान ज्ञात करने हैं।
क्लियर? तो ये हमने बात की बेटा छः के छः प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलनों के बारे में, ठीक है। चलिए एक साथ अब हम इनके प्रांत परिसर लिख लेते हैं, ठीक है। तो एक तरफ मैं लिख रहा हूं प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन, जिसे हम संक्षेप में I T F बुलाते हैं, ठीक है। एक तरफ मैं लिख रहा हूं प्रांत और एक तरफ मैं लिख रहा हूं बेटा इनके परिसर। देखो याद करने की मैं आपको ट्रिक भी बता रहा हूं, हाथ की हाथ, जिससे आप याद रख सकते हो इनको, ठीक है। तो आपको बेटा दो जोड़े बनाने हैं, आपको क्या करने हैं, दो घर बनाने हैं, दो परिवार बनाने हैं और प्रत्येक परिवार में आपको तीन सदस्य रखने हैं, ठीक है। प्रत्येक परिवार में आपको तीन सदस्य बेटा रखने हैं। पहले परिवार में रखिए साइन, कॉसेक और टेन को। दूसरे परिवार में रखिए कॉस, सेक एंड कॉट को। ये दो परिवार हो गए, दो ऐसे समझ लो दो टीम बन चुकी हैं, ठीक है। अच्छा, अब देखो प्रांत क्या होंगे भाई, इसका साथी है ये, इसका साथी है ये, इसका साथी है ये। तो प्रांत क्या होगा, इसका प्रांत होगा माइनस एक से एक, सेम इसका प्रांत भी माइनस एक से एक होगा, ओके। इसका प्रांत होगा माइनस अनंत से माइनस एक यूनियन एक से अनंत। इसका भी प्रांत बेटा माइनस अनंत से माइनस एक यूनियन एक से अनंत होगा, ठीक है। इसका प्रांत होगा माइनस अनंत से अनंत यानी कंप्लीट आर. इसका भी प्रांत माइनस अनंत से अनंत होगा, मतलब कंप्लीट आर होगा, ठीक है। ये हो गया। अब देखो परिसर क्या होगा, तो इसका परिसर होगा बेटा माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू, ठीक है। अब चूंकि ये तीनों एक ही परिवार है, देखो इन तीनों का बेटा एक ही परिवार है तो समानता होगी यहां पर। समानता क्या होगी भाई, इसका परिसर ये है तो इसका भी ऐसा ही होगा, बट सेम नहीं रख सकते यार, क्योंकि दो अलग-अलग व्यक्ति हैं, तो कुछ तो चेंज करना पड़ेगा। तो चेंज के लिए क्या किया, जीरो को घटा दिया, ठीक है। सेम ऐसे ही इसमें भी चेंज करना पड़ेगा। अब घटाते चलेंगे तो, तो कहेंगे भाई इसकी नकल कर रहे हैं, तो क्या करा चेंज करने के लिए, इसने कहा कि भाई मैं माइनस पाई बाई टू और पाई बाई टू को चलो शामिल नहीं करता हूं, तो बस इसका परिसर बन गया, ठीक है, याद हो गया। तो ये तो तीन एक परिवार हो गया। अब बच गए अन्य तीन, इनका बेटा एक अलग परिवार है।
ठीक है, ये इनकी परिसर की शुरुआत होती है यहाँ से, तो इसका परिसर है बेटा जीरो से पाई। ठीक है, अब ये अपने आप को डिफरेंट बनाने के लिए जीरो से पाई में से पाई बाई टू को घटा देगा, और ये भी उससे डिफरेंट बनाने के लिए कहेगा जीरो और पाई पर खुला अंतराल कर दो। ठीक है, बस ये बन गई टेबल। ऐसे आप इनको याद रख सकते हो। देख लो कितनी आसानी से मैंने इस टेबल को आपको याद करा दिया, नहीं तो बच्चों की ना नानी याद आ जाती है इस टेबल को याद करने में। देखो मैंने कितनी आसानी से आपको टेबल याद करवा दी। ओके, तो ये आपके प्रत्येक प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन के प्रांत व परिसर। ओके, चलिए बेटा अब क्वेश्चंस पर चलते हैं। क्वेश्चन है यहाँ पर देखो, हमें निम्नलिखित के मुख्य मानों को ज्ञात करना है। तो कितने सिंपल सिंपल से अब देखो ये क्वेश्चन है, सबके आंसर मैं आपको बताते चलूंगा। तो पहला है साइन इनवर्स ऑफ माइनस एक बटे दो, इसका आंसर होगा माइनस पाई बाई सिक्स, निकाला हुआ है। ठीक है, दूसरा कॉसेक इनवर्स ऑफ वर्गमूल तीन बटे दो, इसका मान क्या होगा बेटा, पाई बाई सिक्स हो जाएगा। ठीक है, क्योंकि कॉस पाई बाई सिक्स का मान होता है वर्गमूल तीन बटे दो। तीसरा कॉसेक इनवर्स दो, इसका मान बेटा अभी जस्ट मैंने आपको बताया, इसका मान होता है पाई बाई सिक्स। ठीक है, चौथा टेन इनवर्स ऑफ माइनस वर्गमूल तीन, ये हो जाएगा बेटा माइनस पाई बाई थ्री के बराबर, क्योंकि आप इसको थीटा मानोगे तो टेन थीटा बराबर माइनस वर्गमूल तीन होगा, तो टेन थीटा बराबर हो जाएगा minus tan pi by three, यानी कि टेन थीटा बराबर tan of minus pi by three, तो माइनस पाई बाई थ्री आ जाएगा। ओके, इसके बाद कॉसेक इनवर्स ऑफ माइनस एक बटे दो, ये होगा बेटा pi minus pi by three, यानी कि टू पाई बाई थ्री होगा। सब मैंने करवाए हैं। ठीक है, छठा टेन इनवर्स ऑफ माइनस एक, ये हो जाएगा माइनस पाई बाई फोर के बराबर। ठीक है भाई, क्लियर है। इसके बाद आगे देखो सातवां नंबर, सेक इनवर्स ऑफ दो बटे वर्गमूल तीन, तो ये बेटा हमारे पास बराबर हो जाएगा, ये हमारे पास बराबर हो जाएगा पाई बाई सिक्स के। कॉट इनवर्स वर्गमूल तीन, ये भी बेटा पाई बाई सिक्स के बराबर होगा। कॉस इनवर्स ऑफ माइनस एक बटे वर्गमूल दो, तो ये हो जाएगा थ्री पाई बाई फोर के बराबर, pi minus pi by four, three pi by four के बराबर हो जाएगा। And cosec inverse of minus वर्गमूल दो, ये बेटा बराबर हो जाएगा माइनस पाई बाई फोर के। क्लियर? तो ये बेटा हमने सबके मान ज्ञात कर लिए। इसके बाद आगे देखो कुछ और क्वेश्चन है, इनके मान निकालते हैं। तो टेन इनवर्स एक का मान कितना होगा, pi by four. Cos inverse of minus एक बटे दो, इसका मान क्या होगा? तो देखो इसका मान कैसे ज्ञात करेंगे बेटा, कॉस इनवर्स ऑफ माइनस एक बटे दो को आप थीटा मान लोगे, सो कॉस थीटा बराबर माइनस एक बटे दो हो जाएगा, ये हो जाएगा माइनस कॉस एक बटे दो कहाँ पर होता है, पाई बाई थ्री पर, तो ये हो जाएगा cos of pi minus pi by three, तो यहाँ से ही आ जाएगा टू पाई बाई थ्री।
माइन प्लस अब साइन इनवर्स ऑफ़ माइनस एक बटे दो ये होता है माइनस पाई बाई सिक्स के बराबर। तो यहाँ पे बेटा लघुत्तम लोगे, बारह लघुत्तम आएगा, चार तीन बारह, तीन पाई प्लस तीन चौके बारह, चार दूनी आठ पाई, छः दूनी बारह माइनस के दो पाई। तो ये हो गया नौ पाई बटे बारह तो ये हो जाएगा थ्री पाई बाई फोर। तो ग्यारहवें का आंसर आ जाएगा थ्री पाई बाई फोर, ठीक है। ऐसे बारहवें प्रश्न को देखो तो इसका आंसर देखिए क्या होगा, कॉस इनवर्स ऑफ़ एक बटे दो, इसका मान होगा पाई बाई थ्री प्लस दो गुणा साइन इनवर्स एक बटे दो, ये हो गया पाई बाई सिक्स, तो दो एक कम दो, दो तीन छः, pi by three, pi by three, ये हो जाएगा टू पाई बाई थ्री के बराबर। ये इसका आंसर आ गया, ठीक है। तो इतने आसान क्वेश्चन बेटा जो आपसे पूछे जाते हैं। सबको समझ में आ रहे हैं ना क्वेश्चन? बताइए बताइए बेटा, क्वेश्चन सभी को समझ में आ रहे हैं ना? विपिन सर के टेलीग्राम चैनल का नाम क्या है बेटा? विपिन सर के टेलीग्राम चैनल का नाम है Vipin sir physics. Vipin sir physics जो उनके यूट्यूब चैनल का नाम है वही बेटा टेलीग्राम चैनल का नाम है। सबको समझ में आ रहे हैं? चलिए बहुत अच्छे बेटा, बहुत अच्छे। अब देखो एक मज़ेदार क्वेश्चन आपको करवाता हूं जो कि प्रतियोगी परीक्षाओं में भी पूछा जाता है। तो क्वेश्चन है, यदि cos inverse alpha plus cos inverse beta plus cos inverse gamma बराबर थ्री पाई है, तब आपको अल्फा गुणा beta plus gamma plus beta गुणा gamma plus alpha plus gamma गुणा अल्फा प्लस बीटा का मान बताना है, क्या होगा। देखो बेटा, हम जानते हैं कि कॉस इनवर्स एक्स का जो मान होता है वो जीरो से पाई के बीच होता है। भाई कॉस इनवर्स एक्स का परिसर क्या होता है? जीरो से पाई, ठीक है। इसका मतलब कॉस इनवर्स एक्स का अधिकतम मान पाई है। कॉस इनवर्स एक्स का अधिकतम मान बराबर है भाई बेटा पाई। इसका मतलब इसकी मैक्सिमम वैल्यू बेटा पाई होगी, यानी ये पाई से छोटा या बराबर होगा, ये भी बेटा पाई से छोटा या बराबर होगा, ये भी बेटा पाई से छोटा या बराबर होगा। तो इसका मतलब इसका मैक्सिमम मान कितना हो सकता है बेटा? इसका अधिकतम मान हो सकता है तीन पाई, और यहां पर देखिए तीन पाई के बराबर ही दे रखा है, ठीक है। तो ये तीन पाई कब संभव है? जब कॉस इनवर्स अल्फा बराबर पाई हो, कॉस इनवर्स बीटा बराबर पाई हो एंड कॉस इनवर्स गामा बराबर पाई हो, ठीक है। तो यहां से अल्फा बराबर हो जाएगा कॉस पाई के, बीटा बराबर कॉस पाई, गामा बराबर हो जाएगा कॉस पाई। और बच्चा बच्चा जानता है कि कॉस पाई का मान क्या होता है।
बेटा आता होगा टेलीग्राम इसी नाम से, इसी नाम से उनका टेलीग्राम चैनल, चेक करिए आप, सर्च करिए, नहीं तो आप विपिन सर के यूट्यूब चैनल पर चले जाइए, वहाँ पर कोई भी क्लास ओपन करिए, ओपन करिए बेटा, डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक दे रखा होगा, ठीक है। अब यहाँ पर देखो कॉस पाई का मान कितना होता है, माइनस एक, तो अल्फा बराबर माइनस एक, बीटा बराबर भी माइनस एक, गामा बराबर भी माइनस एक हो जाएगा। अल्फा बीटा गामा के मान आ गए, यहाँ पे रख दो, तो हो गया माइनस एक गुणा माइनस एक माइनस एक, माइनस एक गुणा माइनस एक माइनस एक, माइनस एक गुणा माइनस एक माइनस एक हो जाएगा। तो माइनस एक माइनस एक माइनस दो, माइनस दो गुणा माइनस एक से करेंगे तो दो प्लस दो प्लस दो, दो चार और दो छः हो जाएगा। बस आ गया आंसर छः, ठीक है, ठीक है बेटा। तो सी ऑप्शन राइट आंसर हो जाएगा। ऐसे आपको इस प्रश्न को हल करना था, था ना मजेदार क्वेश्चन, ठीक है। चलिए अब अगले क्वेश्चन पर आ जाओ। अगला क्वेश्चन है, यहाँ पर फलन cos inverse of two x minus one का हमें प्रांत ज्ञात करना है। अब देखो बेटा इसका प्रांत कैसे ज्ञात करेंगे, तो बेटा कॉस इनवर्स एक्स का प्रांत क्या होता है, प्रांत होता है माइनस एक से एक, तो इसका मतलब दो एक्स माइनस एक का मान माइनस एक से एक के बीच होगा। दोनों तरफ एक जोड़ेंगे तो इधर जोड़ोगे तो ये होगा zero less than equal to दो x less than equal to दो हो जाएगा। दो का भाग लगाओगे zero less than equal to x less than equal to एक हो जाएगा। तो इसका मतलब प्रांत हो जाएगा बेटा जीरो से एक, ये बेटा प्रांत हो जाएगा। So A option right answer हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब एक क्वेश्चन बेटा मैं आपको दे रहा हूं होमवर्क के तौर पर करने के लिए। इस क्वेश्चन को आप खुद से करिएगा और जो भी बेटा इसका आंसर आए उसे आप मुझे इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिख के बताइएगा, ठीक है। सभी बच्चों से मैं ये बोल रहा हूं कि इस क्वेश्चन का जो भी आंसर आए, चाहे ए ऑप्शन, चाहे बी ऑप्शन, चाहे सी ऑप्शन, चाहे डी ऑप्शन, कुछ भी आंसर आए आप उसे इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिख के बताइएगा, ठीक है। चलिए चलिए अब समय हो गया आपके आज के क्विज का, तो सही बच्चे तैयार हो जाइए क्विज के लिए। आपके सामने आ रहा है बेटा क्विज का पहला क्वेश्चन। बताइए बच्चों इसका आंसर क्या होगा। टेन इनवर्स एक प्लस कॉस इनवर्स ऑफ एक बटे दो, इसका मान बताइए बेटा क्या होगा। बताइए बच्चों जल्दी से इसका मान बताइए, मैं सभी बच्चों से इसका आंसर चाहता हूं। टेन इनवर्स एक प्लस कॉस इनवर्स ऑफ एक बटे दो, इसका मान है। पहला ऑप्शन है पाई बाई टू, दूसरा फाइव पाई बाई ट्वेल्व, तीसरा सेवन पाई बाई ट्वेल्व, चौथा है बेटा ये ग्यारह पाई बटे बारह, ग्यारह पाई बटे बारह है ये, ठीक है। बताइए कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। सारे बच्चे बताइए, ए ऑप्शन या सी ऑप्शन। संजय ने ए बताया, सुमित ने सी बताया। अच्छा जल्दी बेटा जल्दी, समय आपका समाप्त होने वाला है।
चलिए बेटा आपका समय यहाँ पर होता है फिनिश। ठीक है, तो देखो इसका आंसर क्या होगा, टेन इनवर्स एक का मान होता है बेटा pi by four, cos inverse एक बटे दो का मान होता है पाई बाई थ्री। लघुत्तम लोगे बारह लघुत्तम आ जाएगा, चार तीन बारह, तीन पाई, तीन चौके बारह, चार पाई, तो ये आ गया सेवन पाई बाई ट्वेल्व। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो गया, सी ऑप्शन, सी बेटा राइट आंसर आ जाएगा। ठीक है, ट्वेल्थ की बेटा Doubtnut पर इंग्लिश की क्लास लेती है भूमिका में। ओके चलिए, इसके अलावा देखो एक क्वेश्चन और दे रहा हूं मैं होमवर्क के तौर पर आपको। इस क्वेश्चन का आंसर बेटा आप मुझे वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिख के बताइएगा। यहाँ पर आपको साइन इनवर्स एक बटे वर्गमूल दो प्लस कॉस इनवर्स ऑफ माइनस एक बटे दो का मान बताना है, क्या होगा। पहला ऑप्शन है पाई बाई टू, दूसरा है फाइव पाई बाई ट्वेल्व, तीसरा है सेवन पाई बाई ट्वेल्व, चौथा है बेटा ग्यारह पाई बटे बारह। ये है ग्यारह पाई बटे बारह। तो आपको मुझे इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिख के बताना है कि कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा। ओके चलिए, तो देखिए बेटा आप सब लोगों ने पिछले अध्याय में पढ़ा है कि यदि जी एफ का प्रतिलोम हो जहां एफ एक फलन है जो समुच्चय ए से बी में परिभाषित है, इस प्रकार की एफ ऑफ एक्स बराबर वाई, तब जी बी से ए में परिभाषित होता है, इस प्रकार की जी ऑफ वाई बराबर होता है एक्स। मतलब जो इसका आउटपुट है वो इसका इनपुट बन जाता है, जो इसका इनपुट है वो इसका आउटपुट बन जाता है, ये होता है। ठीक है, अच्छा यहाँ पर बेटा हमने देखा था कि एफ ओ जी बराबर होता है आई, एफ ओ जी बराबर होता है आई बी के, एंड जी ओ एफ ये बेटा बराबर होता है आई ए के। ठीक है, मतलब ये कि F of G of X बराबर होता है एक्स के, जहां एक्स बिलोंग कर रहा है समुच्चय बी में, and G O F of X ये भी बराबर बेटा एक्स होता है, बट यहाँ पर एक्स बिलोंग करता है समुच्चय ए में। ठीक है सर, ये बात तो हम पहले से जानते हैं, इस बात को लिखाने की क्या जरूरत थी? जरूरत इसलिए थी बेटा क्योंकि इसी के आधार पर हम बनाएंगे यहाँ पर पहली प्रॉपर्टी।
गुणधर्म नंबर एक, ठीक है। गुणधर्म एक क्या होगा? देखिए बेटा, मान लीजिए हमारा फलन है त्रिकोणमितीय फलन और उसका प्रतिलोम है प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन, ठीक है। तो इसके अकॉर्डिंग क्या हो जाएगा? देखिए इसके अकॉर्डिंग हो जाएगा बेटा, पहले गुणधर्म में पहला point sine of sine inverse x. देखिए ये एफ है ये जी है, तो sine of sine inverse x ये बराबर होगा बेटा एक्स के। अब यहां पर एक्स क्या होगा? एक्स होगा बेटा समुच्चय बी का अवयव, और समुच्चय बी क्या है? वो है बेटा जी का प्रांत। क्या है वो? जी का प्रांत है। तो इसका मतलब ये एक्स साइन इनवर्स का प्रांत होगा, तो इसका प्रांत क्या होता है? माइनस एक से एक, तो एक्स बिलोंग्स टू हो जाएगा माइनस एक से एक। देखिए बेटा मैं साथ में जो प्रतिबंध लिख रहा हूं ना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। तो sine of sine inverse x बराबर एक्स होता है कब? जब एक्स माइनस एक से एक के बीच हो, ठीक है। दूसरा गुणधर्म cos of cos inverse x, ये भी बेटा एक्स के बराबर होता है, यहां पर भी एक्स बिलोंग करता है माइनस एक से एक में, ठीक है। इसके बाद तीसरा गुणधर्म tan of tan inverse x, ये भी बेटा एक्स के बराबर होता है, यहां पर एक्स बिलोंग्स करता है कंप्लीट आर में, ओके। चौथा गुणधर्म cot of cot inverse x, ये भी बेटा एक्स के बराबर होता है, यहां पर एक्स बिलोंग करता है कंप्लीट आर में, ठीक है। पांचवा sec of sec inverse x, ये भी बेटा एक्स के बराबर होता है, यहां पर एक्स बिलोंग्स करता है माइनस अनंत से माइनस एक यूनियन एक से अनंत में, ठीक है। और छठा गुणधर्म होता है cosec of cosec inverse x, ये भी बेटा बराबर होता है एक्स में, यहाँ पर एक्स बिलोंग्स करता है माइनस अनंत से माइनस एक यूनियन एक से अनंत में, ठीक है। तो ये हो गए बेटा पहले गुणधर्म के अंतर्गत छह फॉर्मूले।
ये बेटा पहले गुणधर्म के अंतर्गत छह फॉर्मूले हमारे बन चुके हैं। Sine of sine inverse x बराबर होता है एक्स के, जहाँ एक्स बिलोंग करता है माइनस एक से एक में। Cos of cos inverse x भी एक्स के बराबर होता है, यहाँ पर भी एक्स माइनस एक से एक के बीच होता है। Tan of tan inverse x भी एक्स के बराबर होता है, यहाँ एक्स बिलोंग्स टू आर होता है। Cot of cot inverse x भी एक्स के बराबर होता है, यहाँ पर भी एक्स बिलोंग्स टू आर होता है। Sec of sec inverse x बराबर एक्स होता है, यहाँ पर बेटा एक्स माइनस अनंत से माइनस एक यूनियन एक से अनंत होता है। And cosec of cosec inverse x ये भी बेटा एक्स के बराबर होता है, यहाँ पर एक्स माइनस अनंत से माइनस एक यूनियन एक से अनंत होता है। क्लियर बेटा? क्लियर? ये हमारे पहले गुणधर्म के अंतर्गत छह फॉर्मूले हो गए। ठीक है, ओके। एक से अनंत अगर ये प्रांत के अंदर नहीं है तो क्या करें? एक से अनंत, समझा नहीं बेटा क्या कह रहे हो आप? शिव प्रताप समझा नहीं क्या कह रहे हो आप? एक से अनंत अगर ये प्रांत के अंदर नहीं है तो क्या करें? क्या प्रांत के अंदर नहीं हुआ? अच्छा, यदि x इसके अंदर नहीं है तो बेटा उस केस में परिभाषित नहीं होगा, उस केस में बेटा ये परिभाषित नहीं होगा। ठीक है, देखो इसका फायदा क्या है? इसका फायदा ये है, जैसे मान लो मैंने आपसे पूछा बताओ साइन ऑफ साइन इनवर्स एक बटे दो का मान क्या होगा, तो यदि आपको एक गुणधर्म नहीं पता होना होता ना तो आप क्या करते, पहले साइन इनवर्स एक बटे दो का मान निकालते। अब ये आता पाई बाई सिक्स, तो आप लिखते साइन पाई बाई सिक्स। अब साइन पाई बाई सिक्स का मान होता है एक बटे दो, तो आप इस तरीके से लिखते। अब फ़ायदा ये है कि मान लो मैंने आपसे पूछा बताओ कॉस ऑफ कॉस इनवर्स एक बटे चार का मान क्या होगा, तो आप तुरंत बोल देना कि ये एक बटे चार होगा, क्योंकि हम जानते हैं cos of cos inverse x बराबर एक्स होता है। अब यहाँ पर आप कॉस इनवर्स एक बटे चार का मान ज्ञात करोगे, आपको तो पता ही नहीं है कॉस इनवर्स एक बटे चार का मान क्या होता है, तो आप तो फंस जाओगे। तो अब बेटा आपको फंसना नहीं है, ये हो जाएगा एक बटे चार के बराबर, क्योंकि x माइनस एक से एक के बीच में है। क्लियर? ये फायदा है बेटा इस गुणधर्म का। लिख लिया बेटा शिवम? बहुत अच्छे बेटा, बहुत अच्छे। तो ये था बेटा आपका गुणधर्म नंबर एक। ओके, चलिए अब चलते हैं बेटा हम गुणधर्म नंबर दो पर। गुणधर्म दो, ठीक है, देखिए बच्चों यहाँ पर हमने ये भी देखा कि जी ओ एफ ऑफ एक्स बराबर एक्स होता है। अब जी क्या है? प्रतिलोम फलन, एफ क्या है? फलन। तो यहाँ पर जी हो जाएगा प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन, एफ हो जाएगा त्रिकोणमितीय फलन। तो इसके अनुसार देखिए क्या बनेगा, तो पहला बनेगा sine inverse of sine x. अब ये बेटा बराबर होगा एक्स के, बट कब? एक्स क्या होना चाहिए? देखिए बच्चों यहाँ पर एक्स क्या है? एक्स समुच्चय ए का अवयव है। अब समुच्चय ए क्या है? जी का सहप्रांत है। तो साइन इनवर्स का सहप्रांत होता है माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू। तो एक्स बेटा माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू होना चाहिए। ये बेटा मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। ये वाला गुणधर्म बेटा मोस्ट इंपॉर्टेंट गुणधर्म है, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट गुणधर्म बेटा ये आपको याद रखना है कि sine inverse of sine x बराबर होता है एक्स के जब x minus pi by two से पाई बाई टू के बीच में हो, ठीक है, ओके। सर आप जब पहले ट्वेल्थ वालों को पढ़ा रहे थे लिख लिया था मैं सेकंड मंथ पहले। अच्छा अच्छा अच्छा, आपने पहले लिख लिया था, बहुत अच्छी बात है बेटा, ये तो बहुत अच्छी बात है, ठीक है। तो sine inverse of sine x बराबर होता है एक्स के, जहां एक्स बिलोंग करता है माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू में। ऐसे ही सेकंड फॉर्मूला है cos inverse of cos x, ये भी बेटा एक्स के बराबर होता है, यहां पर एक्स होता है जीरो से पाई में, ठीक है। तीसरा formula tan inverse of tan x, ये भी बेटा एक्स के बराबर होता है, यहाँ पर एक्स बिलोंग करता है माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू में, माइनस पाई बाई टू और पाई बाई टू बेटा शामिल नहीं होते। इसके बाद चौथा है cot inverse of cot x, ये भी बेटा एक्स के बराबर होता है, यहाँ पर एक्स जीरो से पाई के बीच में होता है, ठीक है। इसके बाद पांचवा sec inverse of sec x, ये भी बेटा एक्स के बराबर होता है, यहाँ पर एक्स बच्चों, यहाँ पर बेटा x sec inverse of sec x बराबर एक्स, यहाँ पर बेटा एक्स जीरो से pi minus pi by two होता है, ठीक है। एंड छठा Cosec inverse of cosec x ये बराबर होता है बेटा x के। यहाँ पर बेटा जो x होता है ये आपका, ये x बेटा माइनस पाई बाई टू से pi by two minus zero ये होता है। ठीक है, तो ये बेटा गुणधर्म नंबर दो, sine inverse of sine x बराबर x होता है, जहाँ पर x minus pi by two से पाई बाई टू के बीच होना चाहिए। Cos inverse of cos x बराबर x होता है, यहाँ पर x जीरो से पाई के बीच होना चाहिए। Tan inverse of tan x बराबर x होता है, यहाँ पर x minus pi by two से पाई बाई टू के बीच होना चाहिए, माइनस पाई बाई टू और पाई बाई टू पर खुला अंतराल है। Cot inverse of cot x बराबर x, यहाँ पर x बेटा जीरो से पाई के बीच होना चाहिए, जीरो और पाई पर खुला अंतराल है। सेक इनवर्स ऑफ सेक बराबर x होना चाहिए, यहाँ पर x जीरो से pi minus pi by two होना चाहिए। Cosec inverse of cosec x बराबर x होना चाहिए, x minus pi by two से पाई बाई टू माइनस जीरो होना चाहिए। ठीक है, अच्छा यहाँ पर आपने एक चीज़ गौर करी कि ये सब क्या है, ये बेटा प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन के परिसर हैं। तो जब पहले प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन है तब तो यहाँ पर x प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन का परिसर है, और जब बाद में प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन है तो तब बेटा x प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलनों का प्रांत है। आप इसको ऐसे याद रख सकते हो, क्योंकि यहाँ पर बच्चे अक्सर कंफ्यूज होते रहते हैं कि सर कब x प्रांत होगा कब x परिसर होगा। तो जब प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन पहले आ रहा है तब तो परिसर होगा और बाद में आ रहा है तो प्रांत होगा। ऐसे आप याद रख सकते हो। ठीक है, अब देखो इसका फायदा क्या है। इसका फायदा ये है कि मान लो बेटा मैं आपसे पूछूं, बताओ sine inverse of sine pi by three का मान कितना होगा, तो आप तुरंत बोल दोगे पाई बाई थ्री, क्योंकि pi by three minus pi by two से पाई बाई टू के बीच में आता है। ठीक है, परंतु, परंतु यदि हमारे पास मान लीजिए इस तरीके से लिखा हुआ है sine inverse of sine two pi by three, तो उस केस में इसका मान क्या होगा? Sine inverse of sine two pi by three लिखा हुआ है तो उस केस में इसका मान क्या होगा? क्या ये टू पाई बाई थ्री होगा? नहीं होगा। क्यों? क्यों नहीं होगा two pi by three? Because two pi by three minus pi by two से पाई बाई टू के बीच में नहीं आता। ठीक है, तो अब इस प्रकार के प्रश्नों को कैसे सॉल्व करेंगे, क्या होगा फिर इसका मान? तो इस तरीके के प्रश्नों को बेटा ऐसे सॉल्व करेंगे, हम यहाँ पर बीच वाले का मान ज्ञात कर लेंगे। तो देखो sine two pi by three क्या होगा, इसका मान क्या आएगा? तो इसको हम लिख सकते हैं बेटा sine of pi minus pi by three. अब sine pi minus theta sine theta होता है, तो ये साइन पाई बाई थ्री, तो ये आ जाएगा वर्गमूल तीन बटे दो। अब ये क्वेश्चन बन चुका है साइन इनवर्स ऑफ वर्गमूल तीन बटे दो, और इसका मान होता है बेटा पाई बाई थ्री के बराबर। तो इसका आंसर बेटा टू पाई बाई थ्री नहीं होगा, पाई बाई थ्री होगा। ओके, ऐसे आपको क्वेश्चन सॉल्व करने हैं। ठीक है बेटा, क्लियर। ये है आपका गुणधर्म नंबर दो। देखिए यदि किसी गुणधर्म में दिक्कत आए ना तो आप बेफिक्र होकर पूछ लेना, बाद में मैं ये सुनना नहीं चाहता कि सर मुझे ये वाला गुणधर्म समझ में नहीं आया। ठीक है, ओके बेटा, क्लियर क्लियर हो गया दूसरा गुणधर्म भी आपको। ये बेटा दूसरा गुणधर्म था। बताइए बच्चों, सभी को ये वाला गुणधर्म भी क्लियर हो गया ना? बताया यार, बताओ। चलो ठीक है, हो गया। अब चलते हैं अगले गुणधर्म पर, गुणधर्म नंबर तीन पर। गुणधर्म नंबर तीन में बेटा पहला फॉर्मूला है sine inverse of minus x का, ये बराबर होता है बेटा माइनस साइन इनवर्स एक्स के, जहां पर एक्स माइनस एक से एक के बीच में रहता है। दूसरा फॉर्मूला है cosec inverse of minus x के, ये भी बराबर होता है माइनस कॉसेक इनवर्स एक्स के, यहाँ पर एक्स माइनस अनंत से माइनस एक यूनियन एक से अनंत होता है। और तीसरा फॉर्मूला है tan inverse of minus x के, ये भी बराबर होता है माइनस टेन इनवर्स एक्स के, एक्स आपका बिलोंग्स टू आर होता है। ठीक है, अब आप सोच रहे होगे कि मैंने ये तीन फॉर्मूले एक साथ क्यों लिखे, क्योंकि बेटा इनके फॉर्मूले काफ़ी हद तक सिमिलर हैं, काफ़ी हद तक क्या पूरे सिमिलर हैं। क्या किया इन लोगों ने, इन लोगों ने तो केवल माइनस को अपने बाहर पटक दिया, ये बेचारे सीधे साधे थे तो इन्होंने माइनस को बाहर ला के रख दिया। अब जो बाद के तीन और फॉर्मूले ना, वो बेटा सीधे साधे नहीं है। इनमें सबसे पहले आता है इनका भगवान cos inverse of minus x, ये बराबर होता है pi minus cos inverse x.
क्या? Pi minus cos inverse. Cos inverse क्या है? बड़ा ही जिद्दी फलन है बेटा। ये माइनस को बाहर तो निकालता है बट पाई के साथ निकालता है। ये कहता है मैं अकेले बाहर नहीं निकलूंगा, मेरे साथ पाई अवश्य आएगा। तो pi minus cos inverse x होता है cos inverse of minus x. यहां पर बेटा एक्स आपका माइनस एक से एक के बीच में होता है। सेम ऐसे ही अब भाई sec inverse of minus x, sec inverse तो इसका जोड़ीदार है, तो ये तो इसकी बात को मानेगा ही, तो ये हो गया pi minus sec inverse x. यहां पर बेटा एक्स माइनस अनंत से माइनस एक यूनियन एक से अनंत होता है, ठीक है। और छठा cot inverse of minus x, बेचारा कॉट इनवर्स भी इनकी संगत में आकर इनके जैसा हो गया, तो ये हो जाएगा pi minus cot inverse x. यहां पर बेटा एक्स बिलोंग करेगा आर में, ठीक है, ओके बेटा। तो ये हमारे गुणधर्म नंबर तीन के अंतर्गत छह फॉर्मूले हो गए। Sine inverse of minus x बराबर होता है माइनस साइन इनवर्स एक्स के, cos inverse of minus x बराबर होता है pi minus cos inverse x के, tan inverse of minus x बराबर होता है माइनस टेन इनवर्स एक्स के, cot inverse of minus x बराबर होता है pi minus cot inverse x के, sec inverse of minus x बराबर होता है pi minus sec inverse x के, and cosec inverse of minus x बराबर होता है माइनस कॉसेक इनवर्स एक्स के। क्लियर बेटा? क्लियर? अच्छा, अब इस गुणधर्म की सहायता से देखो, जैसे मान लीजिए, मान लो मैंने आपसे पूछा बताओ साइन इनवर्स ऑफ माइनस एक बटे दो का मान क्या होगा, तो आप तुरंत लिख देना माइनस साइन इनवर्स एक बटे दो। अब साइन इनवर्स एक बटे दो का मान तो आपको मालूम ही है पाई बाई सिक्स, तो हो जाएगा माइनस पाई बाई सिक्स, ठीक है। वहीं मान लीजिए मैंने आपसे पूछा बताओ कॉस इनवर्स ऑफ माइनस एक बटे दो का मान कितना होगा, तो आप लिख देना पाई माइनस कॉस इनवर्स एक बटे दो। अब कॉस इनवर्स एक बटे दो का मान कितना होता है पाई बाई थ्री, तो हो जाएगा pi minus pi by three यानी कि टू पाई बाई थ्री हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से बेटा आपको मान ज्ञात करने हैं। ओके, ये था बेटा गुणधर्म नंबर तीन। क्लियर सही बच्चों को गुणधर्म नंबर तीन? बताइए बच्चों, गुणधर्म नंबर तीन भी क्लियर हो गया सभी को? क्लियर बेटा? क्लियर गुणधर्म नंबर तीन? चलिए अब इसके बाद चलते हैं हम गुणधर्म नंबर चार पर, चौथे गुणधर्म पर चलते हैं।
अब चौथे नंबर का गुणधर्म है, इसमें बेटा पहला पार्ट है sine inverse of one by x, ये बेटा बराबर होता है कॉसेक इनवर्स एक्स के। वहीं cosec inverse of one by x बराबर होता है साइन इनवर्स एक्स के, ठीक है, इसके बराबर होता है। यहाँ पर x माइनस अनंत से माइनस एक यूनियन एक से अनंत होता है, जबकि यहाँ पर x माइनस एक से एक होता है। ओके बेटा, इसमें बेटा जीरो शामिल नहीं होता, ठीक है। Cosec inverse of one by x बराबर होता है साइन इनवर्स एक्स के। यहाँ पर बेटा x माइनस एक से एक माइनस जीरो होता है, ठीक है, ओके। अच्छा, देन इसके बाद में अगला second cos inverse of one by x, ये बराबर होता है बेटा सेक इनवर्स एक्स के। यहाँ पर भी x माइनस अनंत से माइनस एक यूनियन एक से अनंत होता है। ओके, एंड इसके बाद जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वो है टेन इनवर्स वाला। तो tan inverse of one by x ये बेटा बराबर होता है, ये बराबर होता है कॉट इनवर्स एक्स के जब x ग्रेटर देन जीरो हो, ठीक है। बट यदि x लेस देन जीरो हुआ ना, यानी ऋणात्मक हुआ, तो उस केस में बेटा ये हमारा बन जाएगा पाई माइनस एक्स ऋणात्मक है तो यहाँ पर ऋणात्मक आना चाहिए, तो जाएगा minus pi plus cot inverse x, ये बेटा यहाँ पर बन जाएगा, ठीक है, ओके, ये बच्चों यहाँ पर बन जाएगा। क्लियर बेटा? Tan inverse of one by x बराबर होगा कॉट इनवर्स एक्स के जब x ग्रेटर देन जीरो है, और जब x लेस देन जीरो होगी तो ये बनेगा minus pi plus cot inverse x के। सर हमें ये तो समझ में आ गए, बट ये वाला समझ में नहीं आया कि ये minus plus minus pi plus cot inverse x कैसा हुआ। तो इसको मैं आपको समझाता हूँ। देखो बेटा इधर आ जाओ जरा, जरा सारे बच्चे इधर आ जाइए। देखो टेन इनवर्स ऑफ माइनस एक कितना होता है, कितना होता है बेटा टेन इनवर्स ऑफ माइनस एक? ये होता है माइनस पाई बाई फोर के बराबर, ठीक है। जबकि हम बात करें कॉट इनवर्स ऑफ माइनस एक की, तो ये बेटा बराबर होता है थ्री पाई बाई फोर के बराबर। अब मान लो आपने यहाँ पर x की जगह पर माइनस एक ले लिया, तो टेन इनवर्स ऑफ माइनस एक, तो आपके हिसाब से तो ये कॉट इनवर्स ऑफ माइनस एक के बराबर होना चाहिए, जबकि क्या ये दोनों बराबर हैं? नहीं है बराबर, ठीक है। तो कितने का अंतर है? पाई का। तो अभी इसको यदि आप minus pi plus three pi by four लिखोगे तो आपका answer minus pi by four आ जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ आपको बेटा ध्यान में रखनी है। क्लियर एवरीवन? क्लियर? ये था बेटा गुणधर्म नंबर चार। क्या है? Sine inverse of one by x बराबर होता है कॉसेक इनवर्स एक्स के, cos inverse of one by x बराबर होता है सेक इनवर्स एक्स के, and tan inverse of one by x बराबर होता है कॉट इनवर्स एक्स के, जब एक्स ग्रेटर देन जीरो है। यदि एक्स लेस देन जीरो है तो ये होता है minus pi plus cot inverse x के बराबर। ये बेटा गुणधर्म नंबर चार, ठीक है। अब इसके बाद चलते हैं हम गुणधर्म नंबर पांच पर। तो बेटा गुणधर्म नंबर पांच है आपका, गुणधर्म नंबर पांच। ये बेटा यहां पर तीन फॉर्मूले हैं और तीनों ही इंपॉर्टेंट फॉर्मूले हैं। पहला है sine inverse x plus cos inverse x, ये बेटा बराबर होता है पाई बाई टू के, यहां पर x माइनस एक से एक के बीच में होता है, ठीक है। दूसरा है tan inverse x plus cot inverse x, ये भी बेटा पाई बाई टू के बराबर होता है, यहाँ पर x आपका बिलोंग्स टू आर होता है। एंड तीसरा फॉर्मूला होता है sec inverse x plus cosec inverse x, ये भी बेटा पाई बाई टू के बराबर होता है, यहाँ पर x माइनस अनंत से माइनस एक यूनियन एक से अनंत होता है, ठीक है। तो ये बेटा आपके इंपॉर्टेंट तीन फॉर्मूले और हो गए। Sine inverse x plus cos inverse x बराबर होता है पाई बाई टू के, सेम इसी तरीके से tan inverse x plus cot inverse x भी पाई बाई टू के बराबर होता है, and sec inverse x plus cosec inverse x भी बेटा पाई बाई टू के बराबर होता है। ओके बेटा, क्लियर। ये आपका गुणधर्म नंबर पांच है। अब सर इस गुणधर्म का फायदा क्या है, इसका यूज कैसे करेंगे? तो बेटा यूज इसका ऐसे करेंगे, जैसे मान लीजिए मैंने आपको बोला माना साइन इनवर्स एक्स बराबर है एक बटे पाँच, तो कॉस इनवर्स एक्स का मान ज्ञात कीजिए। ठीक है, ये मैंने बोल दिया, या फिर मैंने बोल दिया कि साइन इनवर्स एक्स बराबर है पाई बाई फाइव के, तो बताओ कॉस इनवर्स एक्स का मान क्या होगा। ठीक है, तो यहाँ पर देखिए क्या हो जाएगा मान इसका, क्योंकि sine inverse x plus cos inverse x बराबर होता है पाई बाई फाइव के। So cos inverse x, sorry sine inverse x plus cos inverse x बराबर होता है पाई बाई टू के। सो कॉस इनवर्स एक्स बराबर हो जाएगा pi by two minus sine inverse x के, ये हो गया pi by two minus pi by five. लघुत्तम लोगे तुरंत दस लघुत्तम आ गया, दो पाँच दस तो पाँच पाई माइनस पाँच दो दस दो पाई, तो ये हो जाएगा थ्री पाई बाई टेन। तुरंत बेटा आपका ऐसे आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार के प्रश्नों को हल करने में ये फॉर्मूले अहम भूमिका निभाते हैं। ओके बेटा, क्लियर एवरीवन? क्लियर बच्चों यहां तक सभी को? बताइए बेटा, बताइए, सभी को क्लियर है यहां तक? ये बेटा गुणधर्म नंबर पांच है। ठीक है, ओके। चलिए अब इसके बाद चलते हैं हम गुणधर्म नंबर छह पर। गुणधर्म छह पर, जिसे बेटा हम रूपांतरणीय गुणधर्म भी कहते हैं। रूपांतरणीय गुणधर्म इसको बेटा इसलिए बोलते हैं क्योंकि इस गुणधर्म की सहायता से हम एक प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन को अन्य प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन में परिवर्तित कर सकते हैं। कैसे करते हैं ये मैं आपको बता रहा हूं। तो यहां पर पहला है साइन इनवर्स एक्स। बेटा साइन इनवर्स एक्स बराबर होता है कॉस इनवर्स वर्गमूल वन माइनस एक्स स्क्वायर के। अब यहां पर बच्चे सोच रहे होंगे सर ये गुणधर्म आया कहां से, तो चलिए बेटा मैं आपको इसका प्रूफ भी बता देता हूं कि ये गुणधर्म आया कहां से। ठीक है, तो जैसे साइन इनवर्स एक्स को आपको कॉस इनवर्स में कन्वर्ट करना है, कैसे करोगे? सबसे पहले आप साइन इनवर्स एक्स को थीटा के बराबर मानोगे, तो यहां से एक्स बराबर बन जाएगा साइन थीटा। अब साइन थीटा क्या होता है? ये होता है लंब बटे में कर्ण। तो लंब एक्स है, कर्ण एक है, तो तुरंत यहां पर एक समकोण त्रिभुज बना दो। ये मान लो कोण थीटा है, तो ये लंब हो गया, ये आधार हो गया, ये कर्ण। लंब है एक्स, कर्ण है एक, तो आधार हो जाएगा वर्गमूल वन माइनस एक्स स्क्वायर के। अब यहां से देखिए कॉस थीटा क्या होगा? आधार बटे कर्ण, तो ये हो जाएगा वर्गमूल वन माइनस एक्स स्क्वायर बटे एक कॉस थीटा। तो थीटा बराबर आ जाएगा कॉस इनवर्स वर्गमूल वन माइनस एक्स स्क्वायर। तो ऐसे बेटा कॉस के परिवर्त रूप में आया, ठीक है। अच्छा, अब टेन के रूप में लिखना है तो ये बराबर होता है टेन इनवर्स एक्स बटे वर्गमूल one minus x square. Sir ये कहाँ से आया? बेटा यहीं से आया, कहीं और से नहीं आया। देखो टेन थीटा क्या होता है? ये होता है लंब बटे में आधार। तो लंब कितने का है? एक्स का। आधार कितने का? वर्गमूल वन माइनस एक्स स्क्वायर का। टेन थीटा, तो थीटा बराबर क्या हो जाएगा? टेन इनवर्स एक्स बटे वर्गमूल वन माइनस एक्स स्क्वायर। ऐसे आ गया बेटा, ठीक है। कॉट इनवर्स के पदों में लिखोगे तो ये बराबर हो जाएगा कॉट इनवर्स वर्गमूल वन माइनस एक्स स्क्वायर बटे एक्स, जस्ट इसका अपोजिट कर दो, बराबर। सेक इनवर्स के पदों में हो जाएगा सेक इनवर्स एक बटे वर्गमूल one minus x square and cosec inverse x के पदों में हो जाएगा cosec inverse one by x, ठीक है। तो ये हो जाएगा बेटा रूपांतरणीय गुणधर्म। यहां पर देखो हमने एक प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलन को अन्य प्रतिलोम त्रिकोणमितीय फलनों के पदों के रूप में लिख दिया। क्लियर बेटा? यह है रूपांतरणीय गुणधर्म। यदि एक पल के लिए आप इन फॉर्मूलों को भूल जाओ तो मैंने आपको तरीका बता दिया जिससे आप परिवर्तित कर सकते हो एक को दूसरे में, ठीक है। हाँ बेटा, फॉर्मूले यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा हैं, आपको याद करने पड़ेंगे, ठीक है। काफ़ी ज़्यादा फॉर्मूले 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 बेटा यहाँ पर, ओके। ये फॉर्मूले बेटा ना केवल आपको बोर्ड में काम आएंगे बल्कि साथ में बेटा आपको ये प्रतियोगी परीक्षा में भी काम आएंगे। तो आप सब लिखते चल रहे हो ना फॉर्मूले? अच्छा बताइए, इन छह गुणधर्मों में कहीं पर आपको दिक्कत है क्या? छह गुणधर्म बेटा हम लोग देख चुके हैं, इन गुणधर्मों में किसी भी तरह की दिक्कत है क्या बताइए? हाँ बेटा, जेई में भी ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जेई में भी बेटा मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये। भाई याद तो करने पड़ेंगे बेटा, याद तो करने बेटा से इनमें याद करने में इतनी ज़्यादा दिक्कत आएगी नहीं, याद करने बेटा इतनी ज़्यादा दिक्कत आएगी नहीं इनको, ठीक है। चलिए अब इसके बाद चलते हैं बेटा हम गुणधर्म नंबर सात पर। गुणधर्म नंबर सात। अब गुणधर्म नंबर सात के अंतर्गत बेटा पहला फॉर्मूला है tan inverse x plus tan inverse y का। देखिए बेटा ये गुणधर्म नंबर सात है ना, ये तो भाई वेरी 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 की पावर इनफाइनाइट इंपॉर्टेंट है। मतलब एक क्वेश्चन बेटा आपका इस गुणधर्म से आपके बोर्ड एग्जाम में आने ही आने वाला है, किसी भी सूरत में। इस वाले गुणधर्म से बेटा हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएगा, ठीक है। तो ये वाला गुणधर्म तो आपको अच्छे से आना ही आना चाहिए किसी भी कीमत पर। ओके, टेन वाला अगेन बता दो सर। बेटा टेन वाले में क्या था, टेन थीटा क्या होता है, लंब बटे आधार, तो टेन थीटा बराबर हो गया लंब एक्स है, आधार वर्गमूल वन माइनस एक्स स्क्वायर है, तो थीटा बराबर टेन इनवर्स एक्स बटे वर्गमूल वन माइनस एक्स स्क्वायर हो गया, सिंपल, ठीक है। हाँ बेटा एनडीए के पॉइंट ऑफ व्यू से, सबके पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है tan inverse x plus tan inverse y. अब tan inverse x plus tan inverse y बराबर होता है, इसके बेटा तीन फॉर्मूले होते हैं। पहला होता है tan inverse x plus y बटे वन माइनस एक्स वाई। ये तब होता है जब एक्स वाई का मान बेटा लेस देन एक हो। जब एक्स वाई का मान बेटा एक से कम हो तो उस केस में tan inverse x plus tan inverse y बराबर होता है tan inverse x plus y बटे वन माइनस एक्स वाई के। सर ये फॉर्मूला आया कहाँ से, तो चलो मैं आपको ये भी बता देता हूँ। तो देखो बेटा tan inverse x plus tan inverse y, मुझे इसका फॉर्मूला ज्ञात करना है। तो मैंने यहां पर माना टेन इनवर्स एक्स बराबर ए है एंड टेन इनवर्स वाई बराबर बी है, तो बेसिकली मुझे ए प्लस बी निकालना है। अब यहां से x बराबर हो जाएगा टेन ए के एंड y बराबर हो जाएगा टेन बी के। देखो बेटा tan of A plus B क्या होगा, तो ये हो जाएगा tan A plus tan B, आपने ग्यारहवीं क्लास में फॉर्मूला पढ़ा है, बटे वन माइनस में टेन ए टेन बी, ये हो जाएगा। तो यहाँ से tan of A plus B बराबर होगा टेन ए की जगह एक्स, टेन बी की जगह वाई, बटे वन माइनस में एक्स वाई हो जाएगा। तो यहाँ से बेटा ए प्लस बी क्या आ गया, tan inverse x plus y बटे वन माइनस में एक्स वाई, ये बेटा यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। तो ए क्या है टेन इनवर्स एक्स, बी क्या है टेन इनवर्स वाई, तो tan inverse x plus tan inverse y बराबर क्या हो गया, tan inverse x plus y बटे वन माइनस एक्स वाई। तो यहाँ से बेटा ये वाला फॉर्मूला है, ठीक है। अब यहाँ पर हमने कंडीशन लगाई कि एक्स वाई का मान एक से कम होना चाहिए, ओके। अच्छा यदि एक्स वाई का मान एक से अधिक हो जाए तो, अब एक्स वाई का मान बेटा एक से अधिक होगा तो यहाँ पर भी दो कंडीशन बनेंगी। पहली condition x greater than zero, y greater than zero, दोनों धनात्मक हैं, ठीक है। और दूसरी कंडीशन बनेगी कि जब एक्स वाई तो ग्रेटर देन वन है बट एक्स भी ऋणात्मक है और वाई भी ऋणात्मक है, ठीक है। ये बेटा हमारे पास दो और कंडीशंस बन जाएंगी। ओके बेटा, अच्छा अब देखिए पहली कंडीशन में क्या होगा, तो इसमें बेटा tan inverse x plus tan inverse y बराबर होगा पाई प्लस टेन इनवर्स, इस केस में हो जाएगा pi plus tan inverse x plus y बटे वन माइनस में एक्स वाई, ये हो जाएगा। जबकि इस वाली कंडीशन में होगा minus pi plus tan inverse x plus y बटे वन माइनस एक्स वाई, ये हो जाएगा बेटा, ठीक है। नीचे वाले कंडीशन में हो जाएगा minus pi plus tan inverse x plus y बटे वन माइनस एक्स वाई हो जाएगा, जब एक्स और वाई दोनों ऋणात्मक हैं और x y greater than one है। तो ये हो गया बेटा formula tan inverse x plus tan inverse y का, ठीक है। अनुभव पटेल यार आप इतने लेट क्लास को ज्वाइन किए हो, कहाँ से समझ में आएगा? टाइम पर क्लास ज्वाइन की होती तो सब कुछ समझ में आ रहा होता। क्लियर है सभी बच्चों को? बताइए बेटा मुझे, सभी को क्लियर है ये वाला गुणधर्म? बहुत इंपॉर्टेंट गुणधर्म है बेटा, बहुत इंपॉर्टेंट गुणधर्म है। मैंने आपको इसका प्रूफ भी बता दिया है, ठीक है। मैंने बेटा इसका प्रूफ भी आपको बता दिया है। क्लियर? हेलो तेजांकर, क्लियर है बेटा? सबको क्लियर? बताइए बच्चों। देखो बेटा tan inverse x plus tan inverse y बराबर होता है tan inverse x plus y बटे वन माइनस एक्स वाई के, जब x y less than one हो। और ये बराबर होता है pi plus tan inverse x plus y बटे वन माइनस एक्स वाई के, जब x y greater than one है एंड एक्स एंड वाई दोनों पॉजिटिव हैं and x y greater than one है जबकि एक्स और वाई दोनों नेगेटिव हैं, तो उस केस में tan inverse x plus tan inverse y बराबर होता है minus pi plus tan inverse x plus y बटे वन माइनस एक्स वाई, ठीक है। ये बेटा गुणधर्म नंबर सात का पहला फॉर्मूला है। इसके बाद दूसरा फॉर्मूला है tan inverse x minus tan inverse y का। अब इसके भी बेटा हमारे पास तीन फॉर्मूले होते हैं। पहला फॉर्मूला है tan inverse x minus y बटे one plus x y. Tan inverse x minus tan inverse y बराबर होता है tan inverse x minus y बटे वन प्लस एक्स वाई के। यहाँ पर बेटा एक्स वाई आपका लेस देन माइनस वन होता है।
एक्स वाई बच्चों यहाँ पर आपका माइनस वन से छोटा होता है। ओके, सॉरी छोटा नहीं बड़ा होता है, बड़ा होता है बेटा। ओके, तो इसको करेक्ट कर लो, ये बड़ा होता है, एक्स वाई का मान माइनस एक से बड़ा होता है, ग्रेटर देन माइनस वन हो जाएगा। ठीक है, कब tan inverse x minus tan inverse y बराबर था tan inverse x minus y बटे वन प्लस एक्स वाई के, जब एक्स वाई का मान माइनस एक से बड़ा हो। ये फॉर्मूला कहाँ से आया भाई, ऐसे आया, यहाँ पर माइनस करोगे तो यहाँ पर फॉर्मूला लगेगा tan of A minus B. अब tan of A minus B क्या होता है, tan A minus tan B बटे one plus tan A tan B, तो ये हो जाएगा एक्स माइनस वाई बटे वन प्लस एक्स वाई के। सर ये कंडीशन कैसे आई, कैसे आई बेटा, इसको देखो ऐसे भी कर सकते थे, यहाँ पर हम टेन इनवर्स वाई को हम माइनस वाई से प्रतिस्थापित कर देते, वाई की जगह पर माइनस वाई ले आते तो क्या बन जाता, यहीं पर देखो tan inverse x plus tan inverse of minus y, अब tan inverse of minus x minus tan inverse x होता है तो tan inverse x minus tan inverse y बन जाता, तो एक्स माइनस वाई बटे वन प्लस एक्स वाई हो जाता। अब ये हो जाता x into minus y less than one, तो minus x y less than one, दोनों तरफ माइनस एक का गुणा करेंगे तो एक्स वाई माइनस एक ऋणात्मक राशि गुणा कर रहे हैं तो चिन्ह बदल जाएगा, ग्रेटर देन माइनस वन हो जाएगा। तो ऐसे बेटा कंडीशन आ गई है, ठीक है, ऐसे बच्चों ये वाली कंडीशन आ गई। अब यहाँ पर बनेगा x y less than minus one, क्योंकि वाई को हमने माइनस वाई से प्रतिस्थापित किया बस और कुछ नहीं किया। तो यहाँ पर बेटा x y less than minus one हो जाएगा, यहाँ पर x greater than zero y less than zero हो जाएगा। तो ये होगा pi plus tan inverse x minus y बटे वन प्लस एक्स वाई, ठीक है, और minus pi plus tan inverse x minus y बटे वन प्लस एक्स वाई होगा जब एक्स वाई का मान माइनस एक से कम होगा, बट हमारा एक्स ऋणात्मक होगा, वाई धनात्मक होगा। ठीक है, तो ये हो गए बेटा tan inverse x minus tan inverse y के फॉर्मूले। क्लियर? ये बेटा tan inverse x minus tan inverse y के फॉर्मूले हो जाएंगे। Tan inverse x minus tan inverse y बराबर होता है tan inverse x minus y बटे वन प्लस एक्स वाई के जब x y greater than minus one हो, ये बराबर होगा pi plus tan inverse x minus y बटे वन प्लस एक्स वाई के जब x y less than minus one हो and x positive y negative हो, and minus pi plus tan inverse x minus y बटे वन प्लस एक्स वाई होगा जब x y less than minus one हो, एक्स नेगेटिव हो, वाई पॉजिटिव हो। आपको सोच लीजिए बेटा एक्स नेगेटिव है वाई पॉजिटिव है, तो इसका मान माइनस पाई बाई टू से जीरो होगा, इसका मान बेटा जीरो से पाई बाई टू के बीच होगा, तो ये ऋणात्मक ये ऋणात्मक, तो ओवरऑल ऋणात्मक हमारे पास आना चाहिए। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए जब आप एक्स नेगेटिव वाई पॉजिटिव लोगे, एक्स नेगेटिव वाई पॉजिटिव, तो यहाँ तो अंश में तो बन गया नेगेटिव, हर में क्या होगा माइनस एक से छोटा ले रहे तो यहाँ पर क्या बनेगा पॉजिटिव बनेगा।
यहाँ पर क्या बनेगा बेटा? सॉरी, यहाँ पर क्या एक्स वाई माइनस एक से कम ले रहे हैं, तो ज़ीरो एक कुछ ऐसा माइनस एक से कम ले रहे हैं ना, तो माइनस दो ले रहे हैं जैसे मान लो, तो यहाँ पर ये हर भी नेगेटिव, अंश में नेगेटिव, हर भी नेगेटिव, तो ये तो पॉजिटिव हो जाएगा, तो यहाँ पर तो पॉजिटिव मान आएगा, जबकि आना क्या चाहिए था नेगेटिव, तो इसलिए बेटा माइनस पाई किया है। ठीक है बेटा, तो ये था आपका गुणधर्म नंबर सात का दूसरा पार्ट। ठीक है, अब इसी में एक तीसरा पार्ट और है, वो भी लिख लेते हैं। यदि y बराबर x हो तब y बराबर x, तो ये हो जाएगा टू टेन इनवर्स x बराबर होगा बेटा, ये हो जाएगा टेन इनवर्स टू एक्स बटे वन माइनस एक्स स्क्वायर के। कब होगा? जब यहाँ पर देखो x की y की जगह भी x, तो x square less than one हो जाएगा, तो इसका मतलब x की वैल्यू माइनस वन से वन के बीच में हो जाएगी। जब x माइनस एक से एक के बीच हो तो टू टेन इनवर्स एक्स बराबर होता है टेन इनवर्स टू एक्स बटे वन माइनस एक्स स्क्वायर के। ठीक है, इसको बेटा आप ऐसे भी लिख सकते हो कि मापांक of x less than one. ठीक है, टू टेन इनवर्स एक्स बराबर टेन इनवर्स टू एक्स बटे वन माइनस एक्स स्क्वायर हो जाएगा। वहीं ये होगा pi plus tan inverse two x बटे वन माइनस एक्स स्क्वायर के। जब बेटा यहाँ पर देखो x की जगह पर y की जगह पर x है तो x square greater than one, तो माइनस अनंत से माइनस एक यूनियन एक से अनंत हो जाएगा। X भी पॉजिटिव होना चाहिए, तो माइनस अनंत से माइनस एक तो होगा ही नहीं, एक से अनंत ही हो जाएगा। तो x बिलोंग्स टू एक से अनंत जब हो, ठीक है, और जब x बिलोंग्स टू माइनस अनंत से माइनस एक होगा तो उस केस में ये हो जाएगा minus pi plus tan inverse two x बटे वन माइनस एक्स स्क्वायर। ठीक है बेटा, ये हमारे पास आ जाएगा टू टेन इनवर्स एक्स का फॉर्मूला। क्लियर? क्लियर बच्चों? चलिए बेटा, अब आज की क्लास को तो हम यहीं पे स्टॉप करते हैं। अभी वैसे हमारे एक दो तीन गुणधर्म और बाकी हैं, तो उन गुणधर्मों को हम नेक्स्ट क्लास यानी कल की क्लास में देख लेंगे। बट हाँ, कल की क्लास में आने से पहले ये जितने भी मैंने सात गुणधर्म आपको लिखवाए ना, और इनके अंदर जितने भी फॉर्मूले हैं उन सभी फॉर्मूलों को आपको अच्छे से याद करके आना है। ओके, चलिए चलिए बच्चों, आज की क्लास को हम पे स्टॉप करते हैं। समय हो गया आपकी आज की क्विज का, तो सही बच्चे तैयार हो जाएँगे क्विज के लिए। आपके सामने आ रहा है आज की क्विज का पहला प्रश्न, जो कि बेटा ये है। आपको टेन इनवर्स वर्गमूल तीन प्लस कॉस इनवर्स ऑफ माइनस एक बटे दो का मान बताना है, क्या होगा? बताइए बच्चों, इसका मान क्या होगा?
देखो बेटा मैं आपको यहां पर जो लिखवा रहा हूं ना, ये शॉर्ट नोट्स ही हैं। ओके, प्रशांत ठाकुर CUET, बेटा CUET का Doubtnut पर बैच चल रहा है। प्रशांत बेटा CUET का Doubtnut पर बैच चल रहा है, आप उस बैच को ले लीजिए। मैथ वहीं पर मैं आपको पढ़ा रहा हूं। अभी तीन चैप्टर वहां पर खत्म हो चुके हैं बेटा, चौथा चैप्टर चल रहा है, तो जल्दी से ज्वाइन कर लो CUET का बैच। प्रशांत Doubtnut पर चल रहा है बेटा CUET का बैच। ओके, हाँ ले लेना बेटा आज ही, लाइव है बेटा। एक चीज और बच्चों, वो CUET का बैच लाइव है, तो प्रशांत बेटा आप अपने दोस्तों को बोल देना, लाइव क्लास होती है वहां पर। ओके चलिए, तो बच्चे कुछ बी ऑप्शन बता रहे हैं, कुछ सी ऑप्शन बता रहे हैं, देखते हैं इसका आंसर क्या होगा। तो टेन इनवर्स वर्गमूल तीन का मान होता है बेटा pi by three, cos inverse of minus एक बटे दो हो जाएगा, plus pi minus cos inverse एक बटे दो, कॉस इनवर्स एक बटे दो का मान होता है पाई बाई थ्री, तो पाई बाई थ्री से पाई बाई थ्री कट गया, ये क्या आ गया pi. C option right answer हो जाएगा, ऑप्शन सी बेटा राइट आंसर आ जाएगा। ठीक है, अब अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन बेटा ये है, इसका आंसर बच्चों आप लोग मुझे बताइएगा। मैं चाहता हूं आप सभी इसका आंसर इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिख के दें। तो सारे बच्चे इस क्वेश्चन का आंसर इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में लिख के देंगे। ठीक है, ओके बेटा, चलिए चलिए बच्चों आज की क्लास को यहीं पे स्टॉप करते हैं। अब I hope आप सभी को आज की क्लास में काफ़ी मज़ा आया होगा। अब जिन बच्चों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, फटाक से बेटा सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस करिए। साथ में जिन बच्चों ने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं किया है, जल्दी से लाइक करिए एंड शेयर करिए सभी अपने दोस्तों के साथ। वहीं जिन बच्चों ने अभी तक टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन नहीं किया है, जल्दी से जल्दी बेटा टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर लो, बिकॉज वहीं पर आपको क्लास की पीडीएफ मिलेगी और इसके साथ साथ आपके बोर्ड एग्जाम्स की जो भी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन आएगी वो भी बेटा आपको वहीं पर दी जाएगी। ठीक है, चलिए अब आपके Deepak Sir आपसे विदा लेते हैं। जल्दी बेटा मुलाकात करेंगे हम, तब तक के लिए बाय बाय। जय हिंद दोस्तों, बाय बाय बेटा, गुड नाइट बच्चों, बाय बाय।